कुमार शुक्ला। आप देख रहे हैं SSC abhinay maths YouTube channel. रात को बज चुके हैं दस, दस बजे मैं हाजिर हूं आपके सामने बेहतरीन शानदार क्लास लेकर के। कल आपको मालूम है भाई, कल सीएचएसएल का पेपर स्टार्ट हो रहा है, तो सीएचएसएल के पेपर में जो भी बच्चे हैं शानदार अच्छे पेपर दिखाइएगा। कल से लगातार मैं सेंटर में अवेलेबल रहूंगा, सिक्सटी टू का जो सेंटर है नोएडा वाला, उसमें अवेलेबल रहूंगा। क्लियर? चलिए शुरू करते हैं क्लास को। स्टैटिक जीके की लगातार सीरीज करा रहा हूं मैं आज, और शानदार क्वेश्चंस कराऊंगा, बेहतरीन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कराने वाला हूं आपको मैं। स्पेशली कंप्यूटर क्वेश्चन ज्यादा फोकस रहेगा हमारा आज, कंप्यूटर क्वेश्चन पे ज्यादा फोकस रहेगा। आज कंप्यूटर के ढेर सारे क्वेश्चंस आपको कराऊंगा। क्लियर? चलिए क्लास शुरू करने के पहले बता दूं मैं कि अभी तक जिस बच्चे ने दस हजार क्वेश्चन वाले बैच में एडमिशन नहीं लिया, ध्यान से ले लेंगे। चाहे SSC की तैयारी करो, चाहे रेलवे दे रहे हो, चाहे SSC हो, चाहे रेलवे हो, एमपी हो, Haryana, UP, Rajasthan, Bengal, CDS, NDF, कोई भी हो, ये दस हजार जो क्वेश्चन का प्रीवियस ईयर पेपर का सेट है, जो मैं आपका सब्जेक्ट वाइज टॉपिक वाइज कराऊंगा, इसमें एडमिशन लेना बिल्कुल मत भूलना, बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसकी फीस कितनी है? सिर्फ दो सौ, दो सौ फीस सिर्फ इसका रखी गई है, ताकि आप इसका सभी लोग एडमिशन ले लें, कोई रह ना जाए। दो सौ फीस इसकी आंसर रखी गई है। अब दो सौ में एडमिशन नहीं लोगे तो आपकी गलती है, मैं उसमें फिर कुछ नहीं कर सकता बाबू। सभी लोग जितने लोग हैं आज ही abhinay maths एप्लीकेशन में जाके सबसे फर्स्ट काम करना, इसमें एडमिशन लेना। इसकी क्लास आज से स्टार्ट हो गई है, कल से टॉपिक पढ़ाना शुरू कर देंगे। क्लियर? चलिए तो शुरू करते हैं क्लास को। क्लास शुरू करने के पहले आज मैं शानदार शानदार कंप्यूटर के बेहतरीन बेहतरीन क्वेश्चन लेके आया हूं आपके लिए। तो शुरू करते हैं क्लास को। सबसे पहले काम करता हूं, कंप्यूटर के क्वेश्चन करवाने के पहले एक इंपॉर्टेंट बड़ा शानदार टॉपिक है जो मुझे एकदम से याद आया, इसके क्वेश्चन नहीं कराया था मैंने, इसके भी प्रीवियस ईयर पेपर के क्वेश्चन ले, क्वेश्चन लेके आया हूं मैं। पर्सनालिटी से क्वेश्चन पूछता है, कई बार पर्सनालिटी से भी क्वेश्चन पूछता है मेरे भाई, है ना। बिल्कुल वीडियो लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर देंगे, चैनल में तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देंगे। और एक और चीज बता दूं मैं कि ये क्लास लगातार रेगुलर रहिएगा। इस क्लास में दस बजे डेली आना है आपको, दस बजे आपको डेली आना है क्लास में, कभी भी मिस नहीं करना, बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है। और आज मैं आर्ट एंड कल्चर कराने वाला था, बट आर्ट एंड कल्चर में हमारे पास थोड़ा पीपीटी बनने में थोड़ा समय लग गया, तो आज मैं आपको कंप्यूटर के ढेर सारे क्वेश्चंस कराऊंगा और ऐसे सवाल जो SSC में पिछले सालों में आए हैं, पांच दस साल में, सीजीएल में, सीएचएसएल में, एमटीएस में, सीपीओ में, रेलवे में, सारे टाइप के क्वेश्चंस आपको कराने वाला हूं। तो आज हमारा पूरा फोकस कंप्यूटर में रहेगा, लेकिन उसके पहले मैं आपको बीस पच्चीस मिनट में एक छोटी सी पीडीएफ कराऊंगा पर्सनालिटी का, इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी से रिलेटेड क्वेश्चन पूछ लेता है, पहले वो कराऊंगा, उसके बाद हम कंप्यूटर में स्विच कर देंगे। आप लोगों की बहुत ही शानदार कंटेंट रेडी किया है मेरे भाई, मतलब क्या ही बोलोगे आप। जो स्टैटिक जीके की फाइल है ना, रात को दस बजे पढ़ाऊंगा, उसमें हमने करीब तीस चालीस टॉपिक्स बनाए हैं, तीस चालीस वीडियो का प्लान है, लगातार डेली होंगे। मंदिर होगा, मस्जिद होगा, गुरुद्वारे होगा, किला होगा, गुफाएं होंगी, मकबरे होंगे, नेशनल हाईवे, नेशनल, पूरा एक चालीस पचास शानदार वीडियो है, डेली रात को दस बजे कराऊंगा। कल हम स्टार्ट कर रहे हैं आर्ट एंड कल्चर से, कल से शुरू हो जाएगा आर्ट एंड कल्चर। क्लियर? चलिए तो बात नहीं करेंगे, मुद्दे के बाद सीधे क्लास स्टार्ट करते हैं। उसके पहले बता दूं, ये जो दस हजार क्वेश्चन वाला कोर्स है, इसमें एडमिशन लेना बिल्कुल मत भूलना मेरे भाई, बहुत इंपॉर्टेंट कोर्स है, दो सौ रुपए फीस है, ताकि आप सभी एडमिशन इसमें ले सकें। चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन को। फर्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, अंतरिक्ष यात्रा करने वाली भारतीय मूल की पहली महिला कौन थी? SSC 2016 का क्वेश्चन है। The first women of Indian origin who undertook a space journey. बात नहीं करेंगे, सिर्फ आंसर देंगे फटाफट। चलिए आंसर दीजिए।
जल्दी फटाक से। सर कंप्यूटर सब करा देंगे बाबू, कंप्यूटर सारा कंप्यूटर भी करा दूंगा, सब करा दूंगा, चिंता मत करना। जो मैंने आपसे वादा किया है ना कि हंड्रेड दिन आप मुझे दे दीजिए, काम हो जाएगा बिल्कुल। सबसे फर्स्ट पर्सन कौन है? कल्पना चावला। कल्पना चावला है। आपको मालूम है कि 2003 में जो विमान दुर्घटना है, इनके साथ टोटल सात लोग थे और सातों लोगों का क्या हो गया था? निधन हो गया था। उनमें से एक कौन थी? कल्पना चावला थी। कौन थी? Kalpana Chawla. Columbia space shuttle ना, नोट कीजिएगा, Columbia space shuttle, Columbia space shuttle से इनका संबंध था मेरे भाई। और 2003 में जो हादसा हुआ उस हादसे में ये देश के लिए, हिंदुस्तान के लिए शहीद हो गई हिंदुस्तान की बेटी कल्पना चावला। 2003 नोट कीजिएगा। अगला सवाल, नेक्स्ट क्वेश्चन लीजिए जल्दी से, फटाफट आंसर देंगे। पढ़ाई करोगे तो ही सिलेक्शन होगा बाबू, पढ़ाई नहीं करोगे तो फिर मोहब्बत के चक्कर में सब कुछ गड़बड़ हो जाएगा। वो किसी शायर ने कहा है ना कि तकिए भीग रहे हैं खारे पानी से, और जब से किरदार अलग हुआ है कहानी से। तकिए भीग रहे हैं खारे पानी से, जब से किरदार अलग हुआ है कहानी से, और यहां मैं उसके बिना जी नहीं पा रहा, और वहां वो अपना लहंगा मिला रही है किसी के शेरवानी से। तो वो निकल लेगी, आराम से शादी होगी, मस्त एंजॉय करके का, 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 चुनरी जयपुर से सिलवाई हो जाएगा और आपका कारण हो जाएगा। अंतरिक्ष में जाने वाले पहले भारतीय व्यक्ति का नाम बताइए जल्दी। बहुत सुंदर, कौन है? आदरणीय राकेश शर्मा। अच्छा, राकेश शर्मा के बारे में दो तीन क्वेश्चन पूछ चुका है, नोट कीजिएगा। राकेश शर्मा जो है ये आपका एयरफोर्स के स्क्वाड्रन लीडर थे, एयरफोर्स से थे, ध्यान रखना, एयरफोर्स से थे और ये स्क्वाड्रन लीडर थे, नोट कीजिएगा, है ना, राकेश शर्मा साहब जो हैं। और ये 1984 में गए थे, 1984 में, उन्नीस सौ चौरासी में इन्होंने यात्रा की थी। दो रूसी यात्री इनके साथ थे, दो रूसी यात्री इनके साथ थे मेरे भाई, है ना। 1984 में एयरफोर्स के स्क्वाड्रन लीडर थे, नोट कीजिएगा, इंपॉर्टेंट ये सवाल भी पूछ चुका है, जितनी बातें लिख रहा हूं नोट करते चलिएगा। अगला सवाल है, इनमें से कौन भारत के पहले रक्षा प्रमुख है? जल्दी, who is the first chief of defence staff of India? जल्दी फटाफट आंसर दीजिए। SSC CHSL 2020 का क्वेश्चन है, जल्दी जल्दी आंसर देंगे, बात नहीं करेंगे। वेरी गुड, कौन है? आदरणीय और स्वर्गीय बिपिन रावत साहब। ईश्वर की दुर्भाग्यवश ऐसी घटना हुई और वो हमारे बीच आज नहीं है। अगला सवाल है, अंतरिक्ष में जाने वाले पहले व्यक्ति का नाम बताइए। अंतरिक्ष में जाने वाला फर्स्ट पर्सन का नाम, फटाफट आंसर दो जल्दी जल्दी। इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी से क्वेश्चन पूछता है तो ये क्वेश्चन से लेकर आइए, जितने क्वेश्चन कर रहा हूं सारे के सारे SSC के प्रीवियस ईयर पेपर है, सारा का सारा प्रीवियस ईयर पेपर है। कोई सीजीएल में पूछा, कोई सीएचएसएल में, कोई एमटीएस में, कोई सीपीओ में, कोई जेई में, कोई स्टेरो में। जल्दी, वेरी गुड, क्या नाम है इसका, आंसर क्या है इसका, जल्दी क्या है? Yuri Gagarin. Yuri Gagarin is right answer for this, major Yuri Gagarin. अच्छा किस ईयर में गया था ये सवाल पूछ चुका है मैंने भाई, डेट के साथ पूछा है। 12 अप्रैल 1961, 12 अप्रैल 1961 को मेरे भाई ये गया था अंतरिक्ष में। तो अंतरिक्ष में जाने वाला जो पहला पर्सन उसकी डेट याद करना है, क्वेश्चन पूछ चुका है। पहला पर्सन कौन है? मेजर यूरी गॉगरिन, और ये 12 अप्रैल 1961 को गया था। कहां का है ये? रूस का है, ये भी नोट करना, कहां का है? रूस का। और जिस यान से ये गया था, जिस यान से गया था, इसका नाम क्या था मेरे भाई? वॉस्टॉक वन। क्या नाम था? वॉस्टॉक वन। क्या नाम था? वॉस्टॉक वन स्पेस का नाम था। तो तीन चार बातें नोट कीजिए जल्दी से। जो यूरी गॉगरिन है रूस का था, और ये 12 अप्रैल 1961 को मेरे भाई कहां पे गया है आपका? अंतरिक्ष में गया, और इस जिस यान से गया था उसका नाम था वॉस्टॉक वन। फटाफट आंसर देंगे, शानदार क्वेश्चन है, पढ़ते जाना। वीडियो लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर देंगे, और चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे। आप लोगों के लिए मैंने करीब 40-50 इंपॉर्टेंट वीडियोज का प्लान बनाया है डेली वाली क्लास के लिए, डेली वाली क्लास के लिए। डेली मंदिर कराऊंगा, गुफाएं कराऊंगा, मकबरे कराऊंगा, जितने क्वेश्चंस प्रीवियस पेपर में आए हैं सारा करा दूंगा। तो 10 बजे वाली क्लास में मिस नहीं करना। अगला, नील आर्मस्ट्रांग चंद्रमा पर कब उतरे थे, है ना? When did Neil Armstrong land on the moon? Date important है, पूछ चुका है, डेट इंपॉर्टेंट है, पूछ चुका है, जल्दी। वेरी गुड, नील आर्मस्ट्रांग कब गया भैया? 12 जुलाई 1968, 21 जून 1969, 20 जुलाई 1969 या 20 जून 1968? सी इज राइट आंसर, 20 जून, ठीक है, C is right answer, sorry 20 जुलाई 1969, 20 जुलाई 1969 को पहुंचा था कहां पे? आपका चंद्रमा पे। और ये अकेले नहीं गया था, ये गलती मत कर देना। ये कहा, ये कहा का था? अमेरिका का था। एक तो ये भी नोट कर लो, ये अमेरिका का था एक, और ये अकेले नहीं गया था, इसके साथ दो लोग और कौन थे? एक था आपका माइकल कॉलिस और एक एडविन एल्ड्रिन। माइकल कॉलिस, ये कॉलिस था ना, और Edwin Aldrin, Edwin Aldrin, note कीजिएगा, इंपॉर्टेंट है, पूछ चुका है सवाल। तो जो ये चाचा है, है ना, ये कौन है? नील आर्मस्ट्रांग, ये अमेरिका था, और ये आपका 20 जुलाई 1969 को चंद्रमा में पहुंचा मेरे भाई, और अकेले नहीं था, माइकल कॉलिस और एडविन एल्ड्रिन जो है ये इसके साथ शामिल थे। क्लियर है? चलो अगला सवाल, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? सुनीता विलियम्स कौन है? एसएससी 2016। फटाफट आंसर देंगे। वीडियो लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर देंगे, चैनल में नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देंगे। और मेरे भैया डेली वाली क्लास ये 10 बजे डेली आना है आप लोगों के लिए। यूट्यूब के लिए मैंने शानदार प्लान बना लिया है, आने वाले 50 दिन तक नॉन स्टॉप स्टैटिक जीके कराने वाला हूं, टॉपिक वाइज कराऊंगा सारा, डांस कराऊंगा, फोक डांस कराऊंगा, म्यूजिक कराऊंगा, मंदिर कराऊंगा, गुफाएं कराऊंगा, मकबरे, लाइन से सारा डेली आना है।
कौन है मेरे भाई? बिल्कुल सिंपल, अंतरिक्ष यात्री हैं, एस्ट्रोनॉट हैं। कल्पना चावला के बाद सेकंड पर्सन है कौन? हमारी आपकी। सर जी मैं आपका वीडियो महाकालेश्वर से लाइव देख रहा हूं, क्या बात गोयल साहब, बिल्कुल भगवान भोलेनाथ से प्रार्थना है, भगवान भोलेनाथ सभी को आशीर्वाद दे और बस ऐसी जिंदगी चलती रहे, क्या चाहिए आपका, है ना। अगला सवाल लीजिए, नेक्स्ट, किस महिला अंतरिक्ष यात्री ने एक महिला द्वारा सर्वाधिक समय तक अंतरिक्ष यान में अकेले रहने का रिकॉर्ड बनाया है? यह सवाल पूछा था सीएचएसएल 2020 में। Which women astronaut has set the record for the longest single space flight in a by a woman? Single, जल्दी, शानदार क्वेश्चन है। लर्न एक्सेल सर थोड़ा प्लीज गाइड कर दीजिए। गाइड कर तो रहा हूं बाबू, सब है, राहुल वोल्के सब है, गाइड कर तो रहा हूं बाबू, मैं कैसा गाइड करूं यार, डेली क्लास ले रहा हूं, शानदार पढ़ा रहा हूं, आपके जो सवाल होते हैं सवालों को डिस्कस करता हूं, जो भी दिक्कतें होती हैं सारी डिस्कस करता हूं। आप क्लास में आएंगे तो निश्चित रूप से फायदे में रहेंगे, डेली क्लास में आइए, बेहतरीन। और क्या, चलिए आंसर दीजिए। बहुत सुंदर। तो एक अमेरिका की एक यात्री है जिनका नाम है क्रिस्टीना कोच। क्या नाम है? Christina Koch. कौन है? क्रिस्टीना कोच, अमेरिका की है, नोट करना, अमेरिका की है, है ना। और इनने भाई साहब स्पेस में कितने दिन तक का रिकॉर्ड बनाया है? 328 दिन अकेले, 328 डेज अकेले रहने का रिकॉर्ड बनाया है। नोट कर लो, ये क्वेश्चन पूछा था अभी कब? सीएचएसएल 2020 में। 328 डेज, 328 दिनों को रहने का रिकॉर्ड बनाया है। और ये 6 फरवरी 2020 को वापस लौटी, 6 फरवरी 2020, 2020 को ये वापस लौटी है मेरे भाई, नोट करना। अंतरिक्ष यात्री है अमेरिका की क्रिस्टीना कोच और 328 दिनों तक अकेले रहने का, स्पेस में अकेले रहने का रिकॉर्ड बनाया है और 6 फरवरी 2020 वापस लौटी है। SSC CHSL 2020 का क्वेश्चन है। अगला है कि समुद्री रास्ते से सर्वप्रथम संपूर्ण पृथ्वी का चक्कर लगाने का श्रेय निम्नलिखित में से किसे दिया जाता है? SSC CHSL 2017। वेद प्रकाश पांडे भैया नमस्कार भैया, आंसर दीजिए। सर थोड़ा फास्ट चलिए, फास्ट चलूंगा तो बोलेंगे धीरे चलो, धीरे चलूंगा तो बोलेंगे फास्ट चलो, करूं तो करूं क्या, जल्दी फटाफट आंसर दो। तीन सौ अट्ठासी नहीं बेटा, तीन सौ अट्ठाईस, थ्री ट्वेंटी एट। कौन है? आंसर क्या है आपका? Ferdinand Magellan. Ferdinand Magellan is right answer. ये कहां का है? ये आपका पुर्तगाली है मेरे भाई, पुर्तगाली। ये सवाल पूछा था आपका SSC CHSL 2017 में कि पुर्तगाल का एक यात्री है फर्डिनेंड मैगलेन और इसने समुद्री रास्ते से सर्वप्रथम संपूर्ण पृथ्वी का चक्कर लगाने का श्रेय, पूरी पृथ्वी का चक्कर लगा दिया भाई साहब समुद्री रास्ते से। अगला सवाल लीजिए। अगला है कि यह पूछा एसएससी जेई 2020 में कि भारतीय नौसेना में पहली महिला पायलट का नाम क्या है? What the name of the first women pilot in Indian navy? जल्दी, भारतीय नौसेना में बात नहीं बेटा, सिर्फ आंसर देंगे, जिनको पढ़ाई करना वही क्लास में आएंगे, जिनको सिलेक्शन चाहिए वही क्लास में आएंगे। टाइम पास वाले बच्चे बिल्कुल बताना। अरविंद कुमार सर मेरे पापा आपकी क्लास देख रहे हैं, बोलते बहुत अच्छे पढ़ाते भैया, पापा जी को चरण स्पर्श बोलियो। चलिए, तो भारतीय नौसेना की भैया बिहार की मुजफ्फरपुर की बेटियां है हमारी, बिहार के जो मुजफ्फरपुर है मेरे भाई, उसके बेटी है हमारी, जिसका नाम क्या आपका शिवांगी सिंह। कौन है? शिवांगी सिंह। और इनने मेरे भाई 2 दिसंबर 2019 को ये पायलट बनी, 2 दिसंबर 2019 को, है ना। कुछ लोग बोलते हैं बेटी कुछ कर नहीं सकती, बेटी को मौका मिल जाए तो बेटी बहुत कुछ कर सकती है, बस ये कि आप मौका दीजिए और ट्रस्ट कीजिए ना। अब वो आजकल एक केस चला गया भाई, ज्योति मौर्य, ज्योति, अरे एक ज्योति पर कहानी यार कि एक मछली के गंदा होने से पूरा समुद्र गंदा नहीं हो जाता ना, या पूरा तालाब गंदा नहीं होता है। एक गड़बड़ी कर दी होगी, अब इसका मतलब थोड़ी ना कि एक गड़बड़ी कर दी तो सारी लड़कियां खराब हो गई, ये वो लड़कियां वापस बुला लो, लड़कियों को मत पढ़ाओ, बीवी को मत पढ़ाओ, पता कहाँ कहाँ के नारे लगा दे तो आप लोग, बेटी पढ़ाओ बीवी मत पढ़ाओ, पता नहीं। अरे ऐसा कुछ नहीं होता मेरे भाई, एक निकली ना ज्योति मौर्य, ठीक है, वैसे हजारों लड़की ऐसी जो घर चलाती हैं। ऐसे पर अगर एक एक के हिसाब से अगर सब कुछ सेट कर दोगे तो फिर तो एक लड़का अगर दारू खोर निकल गया, शराब खोर निकल गया, तो फिर क्या पूरे लड़के शराब खोर हो गए क्या? नहीं ना। तो एक से आप जज मत कीजिए, मौका दीजिए, बेटी हो या बच्चा हो, सबको मौका देंगे, निश्चित रूप से फायदे में रहेंगे आप, पूरी दुनिया फायदे में रहेगी। अगला, भारतीय कवि, गीतकार और फिल्म निर्देशक संपूर्ण सिंह काला का उपनाम क्या है? संपूर्ण सिंह काला, एसएससी जीडी 2019। शानदार क्वेश्चन, बात नहीं करेंगे, वीडियो लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर देंगे, चैनल में तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देंगे। सर मैंने पेड कोर्स लिया, बलबीर सिंह, क्लास हुई तो थी 3 बजे। अरे बेटा 3 बजे एप्लीकेशन में क्लास हुई है आज, आज इंट्रोडक्शन क्लास हुआ है पेड कोर्स का, 10,000 क्वेश्चन वाले जो कोर्स है उसका एप्लीकेशन में इंट्रोडक्शन क्लास हुआ है बाबू, कैसे नहीं मिला आपको? बिल्कुल, गुलजार साहब का नाम आपने सुना होगा, गुलजार साहब बड़ी बड़ी शानदार शायरियां लिखते हैं मेरे भाई, है ना, बड़ी बड़ी शानदार शायरियां लिखते हैं गुलजार साहब जो हैं। और you know ये इनको 2004 में पद्म भूषण मिला था, नोट कीजिएगा, पद्म भूषण मिला था 2000, ऐसे सवाल पूछने लगा आजकल 2004 में। और एक गाना लिखा था इन्होंने, जय हो जय हो एक गाना लिखा था, उसके लिए इनको ऑस्कर अवार्ड भी दिया गया संगीत के लिए, शानदार कार्य किया है ना। जय हो गाना जो लिखा भाई साहब, उसके लिए इनको ऑस्कर का अवार्ड भी मिल चुका है गुलजार साहब को जय हो गाने के लिए। क्लियर है? चलो अगला सवाल लीजिए। क्लास है बेटा, कौन बोला, कौन बोला कुछ भी, हर यहां वहां की बात करते हो आप लोग। मैंने आज 3 बजे दोपहर को क्लास लिया है, एसएससी जो सॉरी जो अब मैंने कोर्स लॉन्च किया है आपका दस हजार क्वेश्चन वाला, उसकी क्लास मैंने आज 3 बजे ली है, करीब 50 मिनट पढ़ाया मैंने, 50 मिनट के आसपास, जाकर देख लेना। और नहीं मिल रही है तो फिर भाई बताओ, तो फिर अपन काम करेंगे, ढूंढेंगे एप्लीकेशन में जाकर के।
ना मिले तो बताना किसको किसको कोर्स नहीं मिला। दस हजार क्वेश्चन वाला कोर्स की क्लास किसको किसको नहीं मिल पाई बता रहे जरा एक बार। दस हजार क्वेश्चन जो है, जो कोर्स है मेरा, उसकी क्लास जो आज से स्टार्ट हुई है, किसको किसको नहीं मिल पाई? जिसको भी नहीं मिल पाई है मेरे भाई तो काम करो, आ, एक बार काम करना, वीडियो जो खत्म हो जाएगा ना, तो वीडियो खत्म होने के बाद जरा एक बार कमेंट सेक्शन में कमेंट कर देना भाई जिसको नहीं मिली है, तो मैं फिर टीम से बोल दूंगा तो टीम वाले आपको मैसेज कर देंगे, ठीक है। चलो अगला सवाल लीजिए। अगला सवाल है, पन्नालाल घोष निम्नलिखित में से कौन सा वाद्य यंत्र बजाते हैं? Pannalal Ghosh played which of the following musical instruments. सारे शानदार क्वेश्चन हैं। सर मेरे प्री में बहुत कम नंबर मिले हैं, कोई बात नहीं भैया, देखो लगे रहोगे लगे रहो, कुछ ना कुछ करते रहोगे मेरे भाई तो जिंदगी हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। याद रखना, मंजिल मिलने पर सुनाएंगे सफर की दास्तां, क्या क्या खोया है हमने यहां तक पहुंचते पहुंचते। तो जब यहां पहुंचोगे ना, जिस दिन सिलेक्शन होगा तब ये सब याद आएंगे। एक बार ठोकर खाओगे कोई दिक्कत नहीं, एक बार फेल हो गए, दो बार हो गए, चार बार हो गए, कोई दिक्कत नहीं। सपने बड़े हैं भैया, अगर एक्साइज इंस्पेक्टर बनना है, सीजीएल निकालना है, रेलवे की बड़ी नौकरी पाना है, ये यूपी पुलिस यूपीएसआई बनना है, तो बड़े सपने हैं। अब बड़े सपने हैं तो भैया समय थोड़ा धैर्य तो लगेगा। जब बच्चा नौ महीने मम्मी के पेट में रहता है तभी निकलता है ना, अगर आठ महीने में निकलेगा तो उसको बोलेंगे प्री मेच्योर बेबी, कमजोर रहेगा। इसका नौ महीना पूरा प्रॉपर टाइम जब लेगा तभी बच्चा निकलता है। वैसे आप भी मेहनत करोगे, आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों। देखो मैं फिर से बोलता हूँ, हो सकता है आपके एक दो दोस्त होंगे, चार दोस्त होंगे, बीस दोस्त होंगे, बट लिटरली जितने लोगों से मैंने बात की है पूरी जिंदगी में, पांच छह सात साल के करियर में मैंने लाखों लोगों से बात की है, लाखों लोगों को पढ़ाया है, और अब तक का एक ही कॉन्सेप्ट निकल के आया है रिजल्ट, जिसने ईमानदारी से मेहनत की है ऐसा कोई नहीं मिला मुझे कि जिसका सिलेक्शन ना हुआ हो, कोई नहीं मिला। हाँ ये हो सकता है कि किसी ने सीजीएल की तैयारी की, सीजीएल नहीं निकला, सीएचएसएल निकल गया, लेकिन निकलेगा जरूर, ये वादा है। मेहनत करोगे तो हंड्रेड परसेंट निकलेगा। डरना मत, हारना मत। और घर वालों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज बच्चों को सपोर्ट कीजिए, क्योंकि आजकल तो थोड़ा जमाना क्या है, बाहर के लोगों को देखो फेसबुक इंस्टाग्राम टेलीग्राम से ना लोग थोड़ा डर जाते हैं। घर वालों को कुछ नहीं करना, सपोर्ट के नाम सिर्फ इतना बोल दो कि बेटा तू तैयारी कर, बाकी हम सब देख लेंगे, चिंता मत कर, तू तो बस यहां का छोड़ के सिर्फ तू तैयारी कर, बस इतना बोल दीजिए बच्चे से, बच्चा निकाल ले जाएगा, मेरी गारंटी है। चलिए तो पन्नालाल घोष क्या भाई साहब, ये आपका बांसुरी बजाते हैं। अगला, निम्नलिखित में से किस वैज्ञानिक ने सिनेमा का आविष्कार का श्रेय दिया जाता है? विच ऑफ द फॉलोइंग, वैज्ञानिक क्यों बोलेंगे यार, वैज्ञानिक मत बोलो, ठीक है, चलो ठीक है लिख दो जल्दी। सर आप सीएचएसएल में कहां मिलोगे? मैं मिलूंगा भैया 62 वाले नोएडा के सेंटर में। हाँ हाँ राहुल गोयल, सबकी लिस्ट बना ली मेरे भाई, काहे चिंता करते हो, सबकी लिस्ट बना ली मेरे भैया, कौन कौन से टॉपिक पढ़ाने वाला हूं मैं आपको। एक काम करो, मैं आपको दिखा ही देता हूं क्या क्या पढ़ाने वाला हूं, रुक जाओ एक मिनट।
देखो मैं जो आप लोगों के लिए लिस्ट बनाने वाला हूं ना, ये जो स्टैटिक जीके की क्लास लेने वाला हूं आपको, मैं मैं बताता हूं क्या क्या पढ़ाने वाला हूं। डांस कराऊंगा, स्पोर्ट्स कराऊंगा, किताबें इंपॉर्टेंट बुक्स कराऊंगा, इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी कराऊंगा, डेज कराऊंगा, इंस्टीट्यूशंस कराऊंगा, मेले कराऊंगा, समारोह कराऊंगा, गीत कराऊंगा, और उसके बाद में आपका फुल फॉर्म कराऊंगा, रिलीजियस प्लेस कराऊंगा, अवार्ड्स कराऊंगा, चित्रकारी पेंटिंग कराऊंगा, पोशाक आभूषण जो कपड़े पहनते हैं उससे भी आजकल क्वेश्चन पूछता है वो भी कराऊंगा, महत्वपूर्ण घटनाएं, उपकरण, फाउंडर, और उसके बाद में आपका इंटरटेनमेंट, प्लानिंग स्कीम्स ये कराऊंगा। Then उसके बाद में आगे बात करूं तो और क्या क्या टॉपिक बता देता हूं आपको मैं, ताकि आपको कॉन्फिडेंस आ जाए कि क्या क्या पढ़ने वाले हैं। अवार्ड्स कराऊंगा, त्योहार हो गया, संगीत वाद्य यंत्र हो गया, लोक संगीत हो गया, लोक चित्र हो गया, उसके बाद में आपका आ, मंदिर हो गया, किला हो गया, गुफा हो गया, मकबरा स्मारक हो गया, स्तूप हो गया, इंपॉर्टेंट बिल्डिंग्स हो गई, इंपॉर्टेंट मूर्तियां हो गई, मठ हो गया। उसके बाद ऐसा करके टोटल मिला के साठ पचास साठ टॉपिक बनाए हैं मैंने। पचास से साठ टॉपिक हमारे पास है। ये पचास साठ फिफ्टी सिक्सटी टॉपिक्स हम लोग डेली करने वाले हैं और इसी क्लास में ही करेंगे, कहीं अलग से नहीं करने वाले। तो दस बजे वाली क्लास में डेली जुड़े रहना। कल हम डांस से शुरू करेंगे, डेली एक एक टॉपिक करेंगे और बारीक से बाल से खाल उधारने की जिम्मेदारी मेरी। चलो क्वेश्चन क्या था हमारा? हाँ, क्वेश्चन था कि किस वैज्ञानिक को सिनेमा चलचित्र का आविष्कार का श्रेय दिया जाता है? किसको देता है भाई? लुमियर ब्रदर्स को। अगला सवाल, जुबिन मेहता किस क्षेत्र से संबंधित है? जुबिन नौटियाल नहीं है, जुबिन मेहता है। जुबिन नौटियाल नहीं है, जुबिन मेहता। सर अलीगढ़ में नहीं, अलीगढ़ कहां से आ गया मैं? जल्दी रजनीश कुमार कर देंगे बाबू, लगातार क्लास लेते चलिए। और मैं बस इतना बोलूंगा कि जितना मैं बोलता हूं अगर ट्रस्ट कर सकते हैं आप तो कर सकते हैं भैया। आप हंड्रेड दिन मेरे पास है, हंड्रेड दिन मैंने आपको दिया है, सौ दिन में मैं वादा करता हूं आप निराश नहीं होंगे जीके में, GK science current affairs computer निराश नहीं होंगे। दस बजे वाली क्लास डेली देखिए रात को, डेली एवरी डे, ठीक है। बाकी और जो जो चीज बताते चलूंगा उसको फॉलो करते चलिए, I promise काम हो जाएगा। चलिए आंसर दीजिए जल्दी से। जुबिन मेहता किस चीज से रिलेटेड हैं? कौन भाई? संगीतज्ञ हैं। कौन है? संगीतज्ञ है, म्यूजिशियन है। अगला सवाल, ये सारे क्वेश्चन एग्जाम में आ चुके हैं, सारे सवाल एग्जाम में आ चुके हैं, ठीक है। चलो, शबाना आजमी किस, कौन भाई शबाना आजमी? SSC CHSL 2017। शबाना आजमी कौन है? वही है ना जावेद अख्तर साहब की वाइफ। शबाना आजमी जावेद अख्तर साहब की वाइफ है, बहुत ही शानदार एक्टर है, अच्छी एक्टिंग करती है बिल्कुल। अच्छा, आपने कैफी आजमी का नाम सुना है? आपने कैफी आजमी का नाम सुना है? नहीं सुना। कैफी आजमी बहुत बड़े राइटर थे मेरे भाई, कैफी आजमी बहुत बड़े राइटर थे कैफी आजमी। तो कैफी आजमी की बेटी है शबाना आजमी। कैफी आजमी, कैफी आजमी बहुत बड़ा नाम था, मतलब कान पकड़ के नाम लेते, बहुत इज्जतदार नाम था कैफी आजमी, बहुत शानदार राइटर थे। उनकी बिटिया है शबाना आजमी और ये आपका जावेद अख्तर की वाइफ है।
जावेद अख्तर का नाम सुना होगा, है ना। जावेद अख्तर बहुत बड़े राइटर हैं, है ना, अच्छी राइटर, शोले फिल्म उन्होंने लिखी थी। शोले फिल्म किसने लिखा था? सलीम जावेद ने। ये सवाल ही पूछ चुका है। सलीम मतलब सलमान खान साहब के पिताजी और जावेद मतलब जावेद अख्तर साहब, ये शबाना आजमी का हस्बैंड है, है ना। इन्होंने लिखी शोले फिल्म और ढेर सारी जंजीर भी शायद जावेद अख्तर साहब ने लिखा था। ढेर सारे गाने हैं, है ना, हम तेरे शहर में आए हैं मुसाफिर की तरह, ये ढेर सारे गाने नहीं लिखा है, फिल्म भी लिखते हैं, शानदार लिखते हैं। और इनका बेटा है कौन? फरहान अख्तर। फरहान अख्तर, एक बार क्वेश्चन पूछा था कि फरहान अख्तर ने किस एथलीट पे फिल्म बनाई है। आपको बता दूं जो फरहान अख्तर है इसने अभी फिल्म बनाई थी मिल्खा सिंह साहब के ऊपर। मिल्खा सिंह साहब जो हैं ये अब इस दुनिया में नहीं रहे हैं और ये स्प्रिंटर थे जिन्हें फ्लाइंग सिख कहा जाता है, उनके ऊपर एक फिल्म बनाई थी फरहान अख्तर साहब ने, है ना। नोट कीजिएगा। इनकी एक बहन है जोया अख्तर। जोया अख्तर, जोया अख्तर ने बड़ी शानदार मूवी बनाई थी, ये क्वेश्चन भी पूछ चुका है। राजी फिल्म आई थी अभी, आलिया भट्ट की फिल्म आई थी राजी फिल्म। जोया अख्तर, जोया अख्तर के जो फिल्म बनाने का तरीका होता है ना, वो बहुत ही सेंस वाली, ह्यूमर वाली फिल्म बनाती है। ये थोड़ी थोड़ी बेसिक चीजें आपको पता होना चाहिए, ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में पूछ लेता है। पाकिस्तान का, हाँ अंकिता, हर चीज पाकिस्तान हो जाएगा। अगला सवाल नेक्स्ट, श्री अरविंदो का जन्म किस वर्ष हुआ था? शानदार क्वेश्चन है। वीडियो लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर देंगे। दस बजे वाली क्लास में शानदार टॉपिक भैया, पचास साठ वीडियो का प्लान है, पचास साठ वीडियो का प्लान हो चुका है दस बजे वाली क्लास में। अगर आप क्लास में आओगे आई प्रॉमिस काम हो जाएगा, भटकना नहीं पड़ेगा। जल्दी, वेरी गुड। कब हुआ था? डेट याद कर लेना जरा, इसकी डेट याद करना, पंद्रह अगस्त अठारह सौ बहत्तर, वन एट सेवन टू को कलकत्ता में इनका जन्म हुआ था। कलकत्ता में, कलकत्ता में इनका जन्म हुआ था श्री अरविंदो का, है ना। इनकी किताब का नाम क्या है मेरे भाई? Letters on yoga the mother और योग। लेटर्स, लेटर्स की स्पेलिंग क्या होगी? जो भी होगी देख लेना अपने सबसे, मैं इंग्लिश का टीचर थोड़ी ना हूं। लेटर्स ऑन योगा मदर और योग, ये इनकी किताब है, इसकी आदरणीय अरविंदो साहब की। अगला सवाल, सुब्रमण्यम भारती एक प्रसिद्ध क्या थे भाई? SSC CHSL 2017, शानदार क्वेश्चन है। सर आप अच्छा पढ़ाते हैं, अब फायदा उठा लो तो मजा आ जाए। सर आपने आज दस हजार क्वेश्चन वाली सीरीज क्लास नहीं की, घुसंडी मारूंगा पीठ में, अकड़ जाएगा प्रभात, ये मारूंगा ये पीठ में। किसने बोला नहीं की? झूठ बोलता है एक नंबर का। तीन बजे क्लास नहीं ली मैंने, एक घंटा, तीन बजे पढ़ाया मैंने, एक घंटे पढ़ाया है, गधा एक नंबर का। जल्दी, बहुत सुंदर। क्या है ये? एक कवि हैं। कौन है कवि? इनका जन्म हुआ था अठारह सौ बयासी में, नोट कर लो। इनका जन्म हुआ था मेरे भाई अठारह सौ बयासी में, वन एट एट टू में इनका जन्म हुआ, जन्म हुआ था। और तमिल के, साउथ के बहुत बड़े कवि हैं, साउथ के बहुत बड़े कवि हैं। इन्हें महाकवि भरथियार के नाम से जाना जाता है, नोट कर लो, इन्हें महाकवि भरथियार के नाम से जाना जाता है। फेमस क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछ चुका है। महाकवि भरथियार के नाम से किसको जानते हैं? किसको?
हमारे श्री सुब्रमण्यम भारती जी को। अगला सवाल, भारत के पहले फील्ड मार्शल कौन है? इन पर मूवी आ रही है मेरे भाई, आपको पता होगा, इन पर फिल्म आ रही है, कैटरीना कैफ का जो सोना बाबू है उस फिल्म में। सर इंग्लिश ऑप्शन भी देखने दो, हाँ सब देखो कौन रोका है, ये लो देखो इंग्लिश ऑप्शन। अरे यार अच्छा ऐसा करना पड़ेगा मेरे को, इंग्लिश ऑप्शन को देखना पड़ेगा, कोई दिक्कत नहीं। चलो मैं ऐसा बीच में हो जाऊं, पतला भी तो नहीं हूं मैं, अगर पतला हो जाऊं तो कितना अच्छा होना, ऐसा एक डंडी जैसे हो जाऊं अगर तो कोई दिक्कत नहीं, मोटा होना इस कारण से दिक्कत हो जाती है आप लोगों को। चलो भारत के पहले फील्ड मार्शल जल्दी बताओ। बहुत सुंदर, कौन है? S H F general Manekshaw. कब बने थे? आंसर दो, क्वेश्चन पूछ चुका है। ओ भाई, पहले फील्ड मार्शल की बात कर रहा हूं मैं, मानिक शाह साहब थे। जल्दी कब बने थे जल्दी बताओ, मुझे मालूम है कि आप गलती करने वाले हो, हंड्रेड परसेंट गलती करने वाले हो इस आंसर का। इस क्वेश्चन में आप हंड्रेड परसेंट गलती करने वाले हो, मुझे मालूम है। कब बने थे? आंसर दो। चलो अगला सवाल, बांग्लादेश मुक्ति युद्ध के समय भारतीय सेना प्रमुख कौन थे? Who was the Indian Army chief at the time of Bangladesh Liberation War? बात नहीं करेंगे। अरे यार सीएचएसएल तो रही है क्लास, ये सीएचएसएल मानो चाहे सीएचएसएल मानो चाहे रेलवे मानो, एमटीएस मानो, जेई स्टेनो सब मानो। दस बजे वाली क्लास में मैंने बताया ना, ये सारे टॉपिक करवाने वाला हूं। ये जितने टॉपिक लिस्ट मैंने बताई ना, सारे टॉपिक कराने वाला हूं। कम से कम पचास साठ वीडियो का प्लान है, पचास से साठ वीडियो है मेरे भाई। अब अगर आप क्लास में आओगे तो देख लोगे, डेली एक टॉपिक पे हम वीडियो करने वाले, डेली एक टॉपिक करेंगे, करीब पचास साठ वीडियोज है और शानदार क्वेश्चंस कराऊंगा, मजा आ जाएगा आपको। चलो अब नहीं आओगे क्लास में तो घर थोड़ी ना होगा। कौन थे उस समय? हमारे आपका सैम मानिक शॉ। नेक्स्ट, महाराष्ट्र की पहली महिला चुनाव आयुक्त कौन थी? SSC MTS 2021, महाराष्ट्र की पहली महिला चुनाव आयुक्त। जल्दी बात नहीं करेंगे, वीडियो लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर देंगे, चैनल में ना तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे, और डेली आना है क्लास में रात को दस बजे। बेहतरीन। का सर आप भी क्या क्या करते रहते हो, हर एक करते रहते, छोड़ो ना, हंसते चलो, मजाक करते चलो, पढ़ाई करते चलो। इतना सीरियस होकर पढ़ाई करोगे तो आप भी मर जाओगे और मैं भी किस दिन हार्ट अटैक आ जाएगा मेरे को पढ़ाते पढ़ाते। जल्दी गलती कर दी ना, बहुत लोगों ने गलती कर दी इसका आंसर। ये रेखा शर्मा किसने लिखा है? रेखा शर्मा कहां से जाएगा? अरे भैया नीला सत्य सत्यनारायण, नीला सत्यनारायण जो है SSC MTS 2021 में सवाल पूछा था, और सवाल पूछने का रीजन यह था कि 2020 में इनका निधन हो गया। 2020 में रेखा शर्मा का, रेखा शर्मा कहां जाएगा? गधो, 2020 में नीला सत्यनारायण का निधन हो गया और ये महाराष्ट्र की पहली चुनाव आयुक्त थी, first state election chief chief election commissioner, state chief election commissioner. और ये कब से कब तक थी? 2004 से 9 ना, नहीं, 2009 से 14, 2009 से 14, ये चार से नहीं, 2009 से 14। डन। चलो अगला सवाल, मिस वर्ल्ड सौंदर्य प्रतियोगिता ब्यूटी पेजेंट जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? Miss world, miss beauty, beauty beauty बहुत चलती है आजकल भाई, ये ब्लीचिंग स्लीचिंग, अरे बाप रे बाप। अरे उस दिन चला गया मैं, मेरे साथ कांड हो गया पता आपको। उस दिन मैं बताता था ना कि वाइफ आई थी मेरी, अब हमारा था चलो कहीं चलते हैं, तो कहाँ जाओगे, तो घूम फिर के नोएडा में एक ही मॉल है डीएलएफ, मतलब चलो। और डीएलएफ मॉल गए भाई साहब, तो वहां पे भाई लगा है दबाना, बिल्कुल लगे है पता ब्यूटी पार्लर में, अरे बाप रे बाप, मेरा भी खर्चा हो गया। किसमें? बीवी के ऊपर नहीं, मेरे खुद के ऊपर ही खर्च हो गया। मैंने मस्त कराया पेडिक्योर, आहा मजा आता है भाई पेडिक्योर, लिटरली यार पेडिक्योर करा के जो मजा आता है ना, जब वो पूरा घिसता है ना नाखून नाखून, ओहो दिल खुश हो गया। और फिर पता नहीं बैठे बैठे एकदम से क्या हुआ, मैं सोचा भाई थोड़ा सा फेशियल मार दे, मेरा फेशियल भी मरवा लिया। शादी में मैं, जब मेरी शादी हुई थी तब मैं कुछ नहीं कराया था, लिटरली आप फोटो देखना, मैं नारियल का तेल लगा के गया था मुंह में, पाउडर तक नहीं लगाया था, क्योंकि मेरे को पसीना निकलता है तो पूरा पाउडर बह जाता। और अभी परसों नहीं क्या हो गया मेरे को, बेवजह का छह पांच छह हजार रुपए का चूना लगवाया मैं, कोई दिक्कत नहीं, चलते रहता है जीवन में। कौन है? Reita Faria. Reita Faria is right answer for this. Clear है? कब जीती थी भाई बताओ जरा, कब जीती थी? आंसर दो, ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछ चुका है। कब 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 रीता फारिया ने कब जीता था? ठीक है यार, देखो जिंदगी एंजॉय करते चला करो यार, मस्त, इतना लोड मत लिया करो, लाइफ बहुत छोटी सी है, मस्त एंजॉय करो, पढ़ाई करो, ज्यादा जिंदगी दिक्कत नहीं लेना है। चले, कब जीता था भाई साहब जल्दी बताओ। Reita Faria famous question exam में पूछ चुका है। रीता फारिया ने कब जीता था? फेमस क्वेश्चन है, बहुत सुंदर। 1966, 1966, कहां पर हुई थी प्रतियोगिता? लंदन में। नोट करना ये क्वेश्चन भी एग्जाम में आए। नाइनटी बारह सौ चौसठ, बहुत सुंदर, प्रभात ने बिल्कुल सही बोला, बारह सौ चौसठ। प्रभात था उस टाइम पे बुढ़ाऊ एक नंबर का, एक नंबर गधा होता जा रहा है लड़का, आंसर नहीं देता, यहां का आंसर देता है, गलत बात है। आंसर नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन तेलंगाना की पहली मुख्य न्यायाधीश बनी है? Chief justice of Telangana high court कौन भाई? SSC CHSL 2021। Sir paid class की टाइमिंग क्या है? तीन बजे, थ्री पीएम। जल्दी, इस नाम से लगातार सवाल पूछा है, ये नाम से तीन चार पांच क्वेश्चन पूछ चुका है। पीडीएफ पीडीएफ मिल जाएगा, पीडीएफ का चक्कर छोड़ो, पीडीएफ नहीं मिला, ये नहीं मिला, वो नहीं मिला, रोते रहते हो। बहुत सुंदर। हिमा कोहली पहले दिल्ली की कोर्ट की जज थी, दिल्ली हाई कोर्ट की, फिर Telangana chief justice of high court Telangana, और देन उसके बाद अभी क्या है, सुप्रीम कोर्ट की जज हैं, रिस्पेक्टेड जज हैं, रिप्यूटेबल जज है भैया, जज से कोई नौटंकी नहीं, जज मतलब जज, जज से ज्यादा मजाक मत किया करो, जज उसके बारे में उन बोलोगे फेसबुक इंस्टाग्राम में किस दिन पीटे जाओगे। अगला, कौन केरल के पहले मुख्यमंत्री थे? एसएससी जीडी 2019, एसएससी जीडी 2019, शानदार, फटाफट आंसर दो, शानदार क्वेश्चन हैं, सारे क्वेश्चन एग्जाम में आ चुके हैं। केरल के पहले मुख्यमंत्री, जल्दी जल्दी आंसर देंगे। वीडियो लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर देंगे। और 10 बजे वाली क्लास में डेली आओ, मजा आ जाएगा शानदार। बता रहा हूं मैं, जो टॉपिक मैंने प्लान किया ना बनाने के लिए, वीडियो बनाने के लिए, आप भी बोलोगे भाई साहब थैंक यू सर, मजा आ गया, दिल खुश हो गया। लेकिन रेगुलर क्लास में आना पड़ेगा तो ही, घर में आके नहीं पढ़ाता मैं, मैंने घर में आके पढ़ाना बंद कर दिया है। जो क्लास में आएगा उसी का फायदा होगा। बहुत सुंदर। तो इसका आंसर है आपका ई एम एस नंबूदरीपाद, है ना। ये भाई साहब दो बार केरल के मुख्यमंत्री थे और केरल के पहले चीफ मिनिस्टर थे। नोट करना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला सवाल लीजिए, ज्योति कुमारी, बहुत सुंदर बच्चे, वेरी गुड। एसएससी का भूत आपका नाम क्या है भाई? इतने अच्छा आंसर देते हो लेकिन आपका नाम ऐसे रखा आपने, एसएससी का भूत। अब मैं कैसे लिखूं? अब शादी का कार्ड छपेगा, कैसे छपेगा? ऐसे छपेगा है कि आ, हमारा चिरंजीवी एसएससी का भूत, भूत, और यहाँ पे सौभाग्यवती आता है ना, सौभाग्यवती सरिता, ऐसा छपेगा क्या? कुछ तो नाम होगा ना आपका। मैं आपका शादी करवाना चाहता हूं, आपका नाम जानना चाहता हूं, तब तो आपकी शादी वाले कार्ड में ढंग का लिखाऊंगा। जो भी आपका नाम होगा, रामलाल, श्यामलाल, रिंकू, पिंकू, टिंकू, चिंकू, जो भी आपका नाम है इज्जत से बताया जाए ताकि हम आपका नाम सीख जाएं। अगला सवाल, परमवीर चक्र से सम्मानित होने वाले भारतीय वायुसेना के एकमात्र अधिकारी कौन है? क्या बात, हु इज द, अच्छा गोलू नाम है आपका, क्या बात। गोलू नाम के लड़के बहुत बदमाश होते हैं, बहुत ज्यादा बदमाश होते हैं गोलू नाम के लड़के, क्योंकि मेरा भी नाम गोलू है। गोलू नाम, नाम के लोगों के ऊपर बिल्कुल भी ट्रस्ट मत करना, बहुत बदमाश होते हैं। चलो, तो परमवीर चक्र सम्मानित होने वाले भारतीय इंडियन एयरफोर्स के एकमात्र अधिकारी कौन है? नाम सुना होगा, अगर नाम नहीं सुना तो बताऊंगा इनके बारे में तो रोते बैठे रहोगे। जल्दी, बहुत सुंदर, नाम नहीं सुना इनका, नहीं सुना? अरे देखो कहां कहां गलत गलत आंसर दे रहे हो भाई। सर मेरा कमेंट डिलीट कर देना सारे। हाँ ये डिलीट कर दूंगा, वैदिक सब डिलीट कर दूंगा तेरा मैं। निर्मल जीत सिंह सेखों, जो हमारा 1971 का लड़ाई हुआ था, 1971 का लड़ाई हुआ था, ये श्रीनगर बेस पे थे, श्रीनगर बेस पे निर्मल जीत सिंह सेखों। और ये इंडियन एयरफोर्स के अब तक के पहले व्यक्ति जिनको परमवीर चक्र मिला है। आपने वो मूवी देखी बॉर्डर? बॉर्डर ये ना, बॉर्डर मूवी है जिसमें एयरफोर्स वाले रहते हैं भाई साहब, वो जाके पाकिस्तान की बैंड बजाते हैं, बॉर्डर ही ना? हाँ वही है, यही है भाई साहब, यही है निर्मलजीत सिंह सेखों। फिल्म याद होगी आपको, लेकिन इनका नाम नहीं मालूम। बॉर्डर मूवी का नाम भूल रहा हूं मैं, शायद बॉर्डर मूवी है। निर्मलजीत सिंह, योगेंद्र सिंह यादव नहीं होगा, निर्मलजीत सिंह सेखों भाई साहब, ये इनने बहुत शानदार काम किया था 1971 में जो बांग्लादेश के साथ हमारा युद्ध हुआ था, पाकिस्तान के साथ एक्चुअली, तो इसमें इन्होंने बहुत शानदार काम किया था। परमवीर चक्र क्या होता है? परमवीर चक्र होता है सबसे बहादुरी का सबसे बड़ा अवार्ड माना जाता है। आपने नाम सुना होगा कैप्टन मनोज पांडे। कैप्टन मनोज पांडे हमारे उत्तर प्रदेश का बच्चा और शहीद जवान। जब इनका सिलेक्शन हुआ तो सिलेक्शन में इंटरव्यू हुआ, और इंटरव्यू हुआ तो इनसे पूछा कि what is your ultimate aim, तो उन्होंने बोला कि my ultimate aim is to get Paramvir Chakra. तो जो इंटरव्यू ले रहे थे वो हंसने लगे, बोले do you know Paramvir Chakra क्या होता है? बोले यस। तो बोले कि आप ये भी पता होगा कि परमवीर चक्र मरने के बाद ही मिलता है। बोले हाँ। तो I want to die for my country. बोले बाप रे बाप। और सच वही हुआ, बाद में परमवीर चक्र मिला भाई कैप्टन मनोज पांडे साहब को, आपको मालूम होगा। एक बच्चे ने बोला योगेंद्र सिंह यादव जी के बारे में, योगेंद्र सिंह यादव भाई साहब क्या बोलो यार, मतलब इतना बहादुर आदमी भाई, मतलब इनके दर्शन करना चाहिए, इतना बहादुर आदमी हमारे सामने जीवित है, लिटरली ऐसे लोगों के दर्शन होना चाहिए। बहुत सुंदर। चलिए अगला सवाल, नेक्स्ट। प्रथम भारतीय नागरिक जिसे कमर्शियल पायलट लाइसेंस दिया गया था कौन है? The first Indian citizen to get commercial pilot licence was SSC CGL 2016। बिल्कुल major Anuj Sood, very good. Vikram Batra, ये दिल मांगे मोर है ना, और वही नारा बाद में पेप्सी ने इस्तेमाल किया था। विक्रम बत्रा साहब ने कहा था ये दिल मांगे मोर, अब वो नारा बाद में किसने इस्तेमाल किया था? बिल्कुल कारगिल युद्ध वाले, बिल्कुल सही, पेप्सी ने। जल्दी कौन है? बिल्कुल बहुत सुंदर, J R D Tata is right answer, J R D Tata. और उन्नीस सौ उनतीस में 1929 में इनको कमर्शियल पायलट दिया गया था। ये हिंदुस्तान के फर्स्ट पर्सन है जिनको कमर्शियल पायलट वो मिला था लाइसेंस। अगला, दिलीप कुमार का असली नाम क्या है? हम्म, बड़खुरदार, वो तो प्राण है ना, प्राण। दिलीप कुमार साहब कैसे एक्टिंग करते थे? राधा नहीं, नहीं अलग, वो तो बड़खुरदार तो वो है साथ प्राण। प्राण का ओरिजिनल नेम क्या पता ना जरा, पता ना, नहीं पता, याद कर लेना, पूछ चुका एग्जाम में। प्राण जो थे, प्राण, प्राण का ओरिजिनल नेम क्या था बताओ भाई जल्दी से। प्राण का ओरिजिनल नेम ये सब याद कर लेना रे, सब पूछता है क्वेश्चन। सन्नी देओल का ओरिजिनल नेम क्या है? किसी को नहीं पता लो। सन्नी देओल का ओरिजिनल नेम क्या है बताओ जल्दी से। राजीव गांधी जी का ओरिजिनल नेम क्या था? आपको पता है इनका अलग नाम था, है ना। उसके बाद में आपके आ, आपका दिलीप साहब का ओरिजिनल नेम क्या था ये भी याद कर लेना। मनोज कुमार जो है इनका ओरिजिनल नेम क्या था ये भी याद कर लेना मेरे भाई, पूछ चुका है, है ना। उसके बाद सन्नी देओल हो गया। उसके बाद में आपका प्राण, प्राण साहब का भी ओरिजिनल नेम अलग से है। उसके बाद में आपका आ, गुलजार साहब जो है इनका भी अलग से नाम है। ये सब याद कर लेना, सब पूछता है, सब पूछता है। तो दिलीप का, साहब का असली नाम था यूसुफ खान, यूसुफ खान ओरिजिनल नेम था इनका। नोट करना, सारे क्वेश्चन पूछ चुका है। ये देखो मोहम्मद कैफ कहां से आ गया, मोहम्मद कैफ कहां से आ जाएगा? प्रभु आ जाओ या कि मेरे को ले चलो, या इस ये बच्ची जो गलत आंसर दी है इसको दो में एक, एक को ले चलो। मेरा मेरा तो मेरा हो गया, मेरा तो हो गया, बत्तीस साल का हो गया हूं, मेरा हो गया है। गधेलो देख मोहम्मद कैफ आंसर लिखिए, मोहम्मद कैफ।
मतलब इतना आसान क्वेश्चन कोई कैसे गलत कर सकता है, कैसे, how is it possible? Mohammad Kaif कहां से जाएगा भगवान, कैसे करते हो रे, गधेल हो एक नंबर के, कई बार ऐसी हरकतें कर जाते हो। ये बताओ भाई सनी देओल का ओरिजिनल नेम क्या है? सनी देओल का ओरिजिनल नेम पूछ चुका है, हाँ या ना बोलो। हाँ, राजीव गांधी का भी ओरिजिनल नेम पूछ चुका है, दिलीप साहब का तो बता ही दिया, मनोज कुमार, भरत कुमार याद होगा, प्राण साहब का भी ओरिजिनल नेम पूछ चुका है, गुलजार साहब का भी पूछ चुका है, संपूर्ण सिंह कालरा। अगला सवाल लीजिए, प्रख्यात व्यवसायी दीपक पारेख मुख्य रूप से किस क्षेत्र से जुड़े हैं? Renowned businessman mister Deepak Parekh Parekh is primarily associated with which of this sector? जल्दी। ढाई किलो, हाँ ये ढाई किलो हाथ है, ये ये आया एक को ढाई किलो एंटोनी दास, ढाई किलो के यहाँ पे तीन किलो चाहिए आपको, ढाई किलो, ढाई, अरे टू पॉइंट फाइव नहीं नाम रे, सन्नी देओल का कुछ और नाम मेरे भाई, कैसे गलत आंसर दे रहे हो जल्दी। सर फाउंडेशन वाली क्लास यूट्यूब पे कब से लोगे? मैं कब से लूंगा? फाउंडेशन कहां से लेने वाला? फाउंडेशन नहीं ले रहा मैं अभी, मेरा एक कोर्स ही लॉन्च हुआ अभी, मेरा एक ही कोर्स है मेरे भाई, फाउंडेशन नहीं मेरे पास अभी। जल्दी। बहुत सुंदर, दीपक पारिख कमेटी बनाई थी, दीपक पारिख कमेटी थी, याद है ना, दीपक पारिख कमेटी बैंकिंग सुधार से थी, याद होगा आपको, यही है। बहुत सुंदर, लीजिए अगला सवाल लीजिए, कौन सी फिल्म सत्यजीत रे के द्वारा निर्देशित नहीं की गई है? कौन सी फिल्म है जो सत्यजीत रे के द्वारा नहीं निर्देशित? गदर टू इज कमिंग, हाँ गदर टू आ रही है, सब आ रहा है, दुनिया आ जाएगी। देखो क्या कमेंट कर रहा है, क्या कमेंट कर रहा है, ये गुमनाम फिल्म जो है मेरे भाई, ये सत्यजीत रे की नहीं है। लिटरली बताऊं तो ये क्वेश्चन का आंसर मुझे भी नहीं आता था, याद किया मैंने भी, याद कर लेना। एसएससी 2017 पता नहीं एसएससी ने क्यों पूछा था मुझे नहीं मालूम, हो सकता है उस बार एसएससी का पेपर हो सकता है सलमान खान ने बनाया होगा, या my one of my favourite actress and my idol Rakhi Sawant, Rakhi Sawant ने बनाया होगा, तभी भाई साहब ये क्वेश्चन पूछा है। सत्यजीत रे साहब भी भूल गए होंगे कि मैंने कौन सी फिल्म नहीं बनाई है। ये क्वेश्चन पूछने का कोई औचित्य नहीं है, बट कोई दिक्कत नहीं, ऐसे क्वेश्चन आते हैं। अगला सवाल नेक्स्ट, किसने भारत में लोकपाल के लिए लोगो तैयार किया? Who design the logo of Lokpal in India? शानदार क्वेश्चन है, जल्दी।
सारे क्वेश्चन पूछ चुका एग्जाम में। अपर्णा पांडे आखिरी फिल्म आगंतुक है, क्या बात है, तो मेरे को नहीं पता, अगर ऐसा है तो अच्छी बात है, बाकी मेरे को नहीं पता। सर इस, हाँ हाँ बहुत सुंदर, वेरी गुड। ये सारा सब में आएगा बाबू, सब में आएगा बच्चा, ये एसएससी हो चाहे रेलवे हो चाहे एसआई हो चाहे कांस्टेबल, सब में आएगा बाबू, सारे एग्जाम के लिए है। डेली रात को दस बजे आना मत भूलना, बहुत शानदार टॉपिक पढ़ाने वाला हूं। चलिए, प्रशांत मिश्र भाई साहब है, ये प्रयागराज के हैं प्रशांत मिश्र भाई साहब, और ये भाई साहब इनने बनाया है किसका, लोकपाल का लोगो। SSC CHSL 2020 का क्वेश्चन है, उम्मीद करता हूं सही करोगे। अगला सवाल, खालिस्तान को 1913 में नोबेल पुरस्कार और 1915 में नाइटहुड दिया गया। ये क्वेश्चन अगर किसी ने गलत कर दिया तो मैं बस इतनी बोलूंगा कि उसकी जिस दिन शादी हो उस दिन इतनी तेज से बारिश हो, इतनी तेज से बारिश हो, इतनी तेज से बारिश हो, क्या बताऊं। और बारिश कब हो पता है? बारिश हो कब? कि जैसे शादी वादी चालू हो जाए और जैसी लड़की आगे जाए स्टेज में चढ़ने के, तब हो बारिश। और बारिश से जब उसका पूरा मेकअप धुलेगा तब फिर मालूम चलेगा लड़के को कि गलत आंसर देने का मतलब क्या होता है। बाकी से पूरा दिन ठीक रहेगा साहब, और एकदम से जैसी लड़की एंट्री की मार, मार्केट बोल रहा हूं, स्टेज में उस दिन सजनारी आगे सजनी ऐसा करके गाना बजेगा ना, एकदम से पानी गिरे और पूरा उसका मुंह का मेकअप उतर जाए, तब मालूम चलेगा, क्योंकि इस क्वेश्चन का आंसर कोई गलत नहीं कर सकता। और लिटरली किसी ने, अखिलेश कुमार ने गलत कर दिया, लो सरोजिनी नायडू कहां से आ गए इसमें, कुछ भी। 1913 में गीतांजलि, गीतांजलि जो रचना है गीतांजलि, उसके लिए रविन्द्रनाथ टैगोर साहब को दिया गया था क्या, आपका क्या दिया गया था, नोबेल प्राइज। किसका, लिटरेचर का। किसका, लिटरेचर का दिया गया था, नोट रहेगा। चलिए उसके बाद में जो रविन्द्रनाथ टैगोर है ये इंडिया के पहले पर्सन है, फर्स्ट इंडिया के जिनको नोबेल प्राइज मिला लिटरेचर का, और एशिया के भी पहले पर्सन है, एशिया के पहले पर्सन है, दोनों चीज नोट कर लेंगे, ठीक है। बहुत सुंदर सर, हमारे यहां भी बारिश हो रहा है, बहुत सुंदर, वेरी गुड, भीगते जाओ। अगला सवाल नेक्स्ट, डीसी सरकार ने किस वर्ष भारतीय पुरालेख और भारतीय पुरालेखीय शब्दावली प्रकाशित की थी? क्वेश्चन देख रहे हो, in which year did DC Sircar publish Indian epigraphy and Indian epigraphical glossary? शानदार क्वेश्चन है, क्वेश्चन देख रहे हो आप, शानदार क्वेश्चन है। बात नहीं, ए कुक्कू निकल लो टाइम से क्लास से, निकल लो, यहां पढ़ाई के टाइम पे मस्ती कर रहे हो, निकलो। तब एक बताया ना मैंने, बीबी किसी को भी हो सब परेशानी करती है पढ़ाई, यहाँ पढ़ाई के टाइम डिस्टर्ब मत करो बच्चों को, निकलो, है ना। एक तो क्लास के बाहर परेशान करेगी, पढ़ाई नहीं देगी, और क्लास में आ गया तो ही पढ़ाई नहीं दे रही है, यहाँ की बातें कर रही है, हटाओ इसको, चलो जल्दी। इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा 1965 66 इज राइट आंसर। अगला सवाल, हाँ पवन कुमार कर देंगे। अगला सवाल, माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली पहली छिनांगित महिला का नाम बताइए। Who is the first female amputee to climb Mount Everest? बताइए जल्दी से। सर आज आपका बुर्का कहां गया? बुर्का क्या होता है? बुर्का क्या होता है?
बिल्कुल, क्या आंसर है? अरुणिमा सिन्हा। अरुणिमा सिन्हा दिव्यांग महिला हैं और आपको मालूम है ये दिव्यांग हैं, है ना, और जिन्हें पहले विकलांग शब्द इस्तेमाल किया जाता था, बट अब प्रधानमंत्री जी के कारण से दिव्यांग शब्द इस्तेमाल होता है इनके लिए। और इन्होंने 2013 में माउंट एवरेस्ट को फतेह हासिल की थी अरुणिमा सिन्हा मैडम ने, ठीक है। और नोट कीजिएगा, इंपॉर्टेंट है, क्लियर है। और ये भाई साहब इन्होंने मुझे लगता है दुनिया की ऐसी बहुत ही कम चोटी बची होंगी जिसको इन्होंने छोड़ा है, सब जगह चढ़ गई भाई साहब मैडम, सैल्यूट है, सैल्यूट है इनको। अगला, काजी नजरुल इस्लाम खालिस्तान के राष्ट्र कवि हैं। Kazi Nazrul Islam is the national poet of which country? बात नहीं करेंगे, सिर्फ आंसर देंगे, मस्ती मजाक बाद में, पढ़ाई पहले पढ़ाई, जल्दी। बहुत सुंदर आंसर क्या है? काजी ने कहा के हैं? बांग्लादेश के, नाम सुना होगा आपने। अगला सवाल, मिशनरीज ऑफ चैरिटी की संस्थापक मदर टेरेसा का जन्म कब हुआ था? एसएससी जीडी 2019। क्वेश्चन का लेवल आप देख सकते हो मेरे भाई, ऐसे क्वेश्चन पूछ रहा है तो ऐसे क्वेश्चन की तैयारी हमको करना पड़ेगा शानदार। सुधा मनोज, ये कि नल्ला कहां से आ गया यहाँ पे, कुछ भी निगेटिव लिखते रहते हो बाबू, बहुत भी पॉजिटिव यार, मस्ती करो, एंजॉय करो, ठीक बात है, निगेटिव मत लिखा करो, मस्ती एंजॉय करते चलो, कौन रोका है, है ना। निगेटिव नहीं लिखते, गलत बात है। पॉजिटिव होकर पढ़ाई करेंगे तो काम होगा ना, है? अगर कोई पौधा लगाओगे और अच्छा पानी डालोगे तो ये अच्छा फल आएगा ना उससे। खराब पानी डाल दोगे, नमक वाला पानी डालोगे, गलत पानी, गंदा पानी, नाली का पानी डालोगे तो पौधा नहीं खराब हो जाएगा। इस कारण से ज्यादा लोड नहीं लेना, ठीक है। एक शायरी सुना दीजिए फिर मैं चली जाऊंगी। वाह, ये हनीमून चल रहा आपका है कि ये इश्क राज है उसे छुपाना पड़ता है, कि ये इश्क राज है उसे छिपाना पड़ता है, ये कैसा इश्क है मुझे रोज जताना पड़ता है। निकल लो टाइम से, निकलो, चलो हो गया, बाय। तो मिशनरीज ऑफ चैरिटी के संस्थापक मदर टेरेसा का जन्म कब हुआ था? 26 अगस्त 1910। नेक्स्ट, अगला सवाल, मिसाइल मैन ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है? मिसाइल मैन ऑफ इंडिया, शानदार क्वेश्चन है, जल्दी आंसर दो। एक learn excel, very good answer, date के साथ याद करना। मिसाइल मैन ऑफ इंडिया किसको बोलते हैं? कलाम साहब को। नेक्स्ट क्वेश्चन, माउंट मकालू पर सफलतापूर्वक चढ़ने वाली पहली भारतीय महिला कौन है? SSC MTS 2019। बात नहीं, मस्ती मजाक अपनी जगह, पढ़ाई अपनी जगह। चलो सर मैं गांव से हूं, मैं भी गांव से हूं। कौन सा मैं, मेरा पैदा अमेरिका में हो गया था, मैं तो गांव से हूं। चलो, माउंट मकालू पर सफलतापूर्वक चढ़ने वाली पहली महिला का नाम बताइए जल्दी से। कौन है? प्रियंका मोहिते। प्रियंका मोहिते, शानदार क्वेश्चन बाबू, डेली आना पड़ेगा क्लास, तभी काम होगा, तभी खेला होगा। डेली रात को 10 बजे वाली क्लास का अलार्म लगा लो। शानदार टॉपिक निकाला मैंने, 50-60 टॉपिक है, सिक्सटी साठ वीडियोस दूंगा, 60 वीडियोस दूंगा, दो ढाई महीने का समय लगेगा, खत्म कर देंगे पूरा। शानदार टॉपिक है, संगठन, मेला, समारोह, गीत पीत, दुनियादारी, सारा खत्म कर देंगे। चलो डेली आओगे रात को 10 बजे वाली क्लास का टाइम तो बिल्कुल नोट कर लो। डेली जो पेड वाले बच्चे हैं वो भी आएंगे, पेड वाले जितने बच्चे हैं वो भी यहाँ पे आएंगे। वो पेड बाद वो बात की है, यहाँ पे ये क्लास इंपॉर्टेंट है, इस क्लास को मिस नहीं करना। तो अगला सवाल लीजिए, किसे लोकनायक के नाम से जाना जाता है? राजेंद्र बाबू की भूमि से हूं, राजेंद्र बाबू की भूमि से हूं और जेपी की किलकारी हूं। हां मैं बिहारी हूं, हां मैं बिहारी हूं, निरहुआ भी हूं, निरहुआ भी हूं, अब पवन सिंह हूं और मैं खेसारी हूं। हां मैं बिहारी हूं, हां मैं बिहारी हूं। बताइए भाई। चलो तो भाई लोकनायक किसको बोलते हैं? जयप्रकाश नारायण, जिन्हें जेपी कहा जाता है। संपूर्ण क्रांति का नारा दिए हैं, संपूर्ण क्रांति का नारा जेपी भैया ने। अच्छे, मतलब मैं बताऊं लिटरली आजादी के बाद के अगर नेताओं की बात करोगे तो ऐसे दो नेता, अगर ऐसे नेता बन जाए तो पूरा देश सुधर जाएगा। उनमें एक नाम है आदरणीय जयप्रकाश नारायण का जो स्वर्गीय हैं, और दूसरे हैं स्वर्गीय राम मनोहर लोहिया। ये दो ही ऐसे नेता हैं जो लिटरली सच में मतलब कमाल के, अदरवाइज सब तो बिल्कुल लंगू पंगू है। अगला सवाल लीजिए, अगला, कौन से हॉकी खिलाड़ी भारतीय संविधान सभा के सदस्य थे? समझ जाओ, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के मेंबर थे। एसएससी जेई 2021 का क्वेश्चन है। भाभी जी कहाँ है सर जी? छोड़ो चक्कर उसका बेटा, भाभी अभी का चक्कर छोड़ो, अभी पढ़ाई में फोकस करो। भाभी अभी सब टाइम वेस्ट करने वाले हैं, सिर्फ पढ़ाई में फोकस करो। उसका तो हो गया सिलेक्शन, तो नौकरी कर रही, छोड़ो चक्कर, यहां पे आके डिस्टर्ब करती है लोगों का, पढ़ाई में फोकस करो। चलो जल्दी, अगर इस क्वेश्चन का आंसर किसी ने गलत दिया, प्रभात घूसा खाएगा एक नंबर का गधा। अरे बाप रे, किसी ने सही आंसर नहीं दिया क्या? वो कहां गया वो लड़का? ओ एसएससी का भूत कहां गया वो? एसएससी का भूत कहां गया वो?
बाप रे बाप, सबने गलत आंसर दिया है। अरे चाचा कैसे होगा जी? हाँ मेरी खुद की है, नहीं दूसरे की लोग आइए। जयपाल सिंह मुंडा, जयपाल सिंह मुंडा नोट करना, बहुत सुंदर, नहीं पता होगा, वेरी गुड। 1928 में हमने हॉकी का जीता था का गोल्ड मेडल, याद है? हाँ है ना? 1928 में आपने हॉकी का गोल्ड मेडल जीता था, हाँ है ना? बताओ, जीता था ओलंपिक का जीता था, वेरी गुड, जीते हो गए, जीता ही होगा, वेरी गुड। कप्तान कौन थे? जयपाल सिंह मुंडा साहब कप्तान थे और संविधान सभा में शामिल थे जयपाल सिंह मुंडा साहब। इन्होंने आदिवासियों का नेतृत्व किया था, आदिवासियों का, हमारे आदिवासी भाई हैं उनका नेतृत्व किया था किसने? जयपाल सिंह मुंडा साहब ने। नोट करना इंपॉर्टेंट है, मुझे लगता है किसी ने सही आंसर नहीं दिया, कोई दिक्कत नहीं। अब याद कर लो, हॉकी का जादूगर कहां से आ गया यहाँ पे, वो अलग है, वो ध्यानचंद साहब है। तो जयपाल सिंह मुंडा जो है मेरे भाई 1928 में जो ओलंपिक में हमने हॉकी का गोल्ड मेडल जीता था उसके कप्तान थे और ये संविधान सभा के मेंबर थे। अगला सवाल लीजिए, अगला, निम्नलिखित में से कौन एक प्रख्यात चिकित्सक थे? डॉक्टर कौन थे? विधान चंद्र राय, मोरारजी देसाई, ज्योति बसी और Aruna Asaf Ali. Who among the following was an eminent physician? कौन है? सर आज क्लास कम देर ही लीजिए, ऐसा क्यों भाई? क्या मिठाई बटेगी आज? जल्दी, कौन है? Bidhan Chandra Roy, very good, Bidhan Chandra Roy is right answer, बहुत सुंदर, वेरी गुड, बहुत सुंदर। ये बंगाल के दूसरे मुख्यमंत्री थे, सेकंड सीएम थे, नोट करो, बंगाल के सेकंड सीएम थे, है ना। चलो उसके बाद में एक और चीज क्या थी इनके बारे में, हाँ उसके बाद एक और चीज यह है कि इनको पश्चिम बंगाल का, वेस्ट बंगाल का निर्माता कहा जाता है, मेकर, फादर ही बोल सकते, कोई दिक्कत नहीं है। जो पश्चिम बंगाल है उसका निर्माता किसको कहा जाता है मेरे भाई? पश्चिम बंगाल का निर्माता किसको कहा जाता है? आदरणीय डॉक्टर विधान चंद्र राय जी को, क्लियर है। और ये पश्चिम बंगाल के दूसरे सीएम थे और इनका जो birthday, happy birthday to you, happy birthday 1 जुलाई को होता है, इसी कारण से 1 जुलाई को मनाया जाता है क्या? Doctors day. डॉक्टर डॉक्टर मेरे पेट खराब है, है ना, 1 जुलाई को होता है बर्थडे, हैप्पी बर्थडे, याद रहेगा। इसी कारण सेकंड सीएम थे वेस्ट बंगाल के, वेस्ट बंगाल का निर्माता कहा जाता है और विधान चंद्र राय जी का इनका बर्थडे 1 जुलाई को होता है, उस दिन डॉक्टर्स डे मनाते हैं, नोट करना। अगला सवाल, किसे भारतीय फिल्म उद्योग का जनक कहा जाता है? Who is the father of Indian film industry? बात नहीं, सिर्फ आंसर। रात को 10 बजे वाली क्लास में आ जाना मेरे भाई, इतने टॉपिक डिसाइड किए मैंने आप लोगों के लिए, 50-60 वीडियो बनेंगे डेली, 60 वीडियो का टारगेट है मेरा और शानदार शानदार टॉपिक्स हैं। डांस कराऊंगा, विश्व में प्रथम कराऊंगा, भारत में प्रथम, खेल, किताब, इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी, संगठन, मेला, समारोह, गीत, अरे बाप रे बाप, शानदार टॉपिक है।
मैं ऐसा कराऊंगा कि उसके बाद फिर कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, मेरा वादा है। चाहे एसएससी की तैयारी कर रहे हो, चाहे रेलवे कर रहे हो, चाहे एसआई, कांस्टेबल, लेखपाल, लोकपाल, अमेरिका प्रेसिडेंट, जो भी करना है कर लेना। चलो, बहुत सुंदर। कौन है? दादा साहब फाल्के। अमिताभ बच्चन किसने लिखा? लो, किसने अमिताभ बच्चन लिखा है? कैसे करते हो रे? अगला सवाल, बच्चे हो, बैंडिट क्वीन नामक मूवी में प्रमुख भूमिका किसने निभाई थी? SSC CHSL 2017। जो बैंडिट क्वीन नाम की मूवी है वो बनी है फूलन देवी जी के ऊपर। आपने नहीं देखा तो देख लेना, फूलन देवी जी के ऊपर बनी है, नोट करना, क्वेश्चन पूछ चुका है। बैंडिट क्वीन मूवी किसके ऊपर बनी है? फूलन देवी जी के ऊपर बनी है मेरे भाई। और इसमें यह फिल्म आई थी 1994 में, उन्नीस सौ चौरासी में, चौरानवे में, सॉरी 1994 में। और इसमें जो सीमा विश्वास है उन्होंने फूलन देवी जी का क्या किया है? रोल। और यह मूवी है किसकी? शेखर कपूर की, शेखर कपूर की मूवी है। और इतिहास गवाह है कि जब जब शेखर कपूर ने कोई मूवी बनाई है और उसमें जिसको भी पहली बार मौका दिया है वो स्टार ही बना है। स्टार के अलावा दूसरा कोई ऑप्शन उसके पास नहीं है। कोई जितने उठा के नाम ले लोगे, जब भी इसने मूवी बनाई है शेखर कपूर ने और जिसको जिसको मौका दिया अपनी फिल्म में पहली बार, वो स्टार बना है। जिसमें से एक नाम है मनोज वाजपेयी जी का। मनोज वाजपेयी ने, अगर आपने देखा होगा, इसमें रोल प्ले किया है, हाँ है ना बताओ। ऐसे ढेर सारे लोग हैं जिन्होंने एक्टिंग की है शानदार। सीमा विश्वास बहुत बड़ा नाम है। फूलन देवी की स्टोरी पूरी मालूम होगी, नहीं मालूम तो बता दूंगा आपको मैं। अगला सवाल, जॉर्ज साइमन ओम, जिनके सम्मान में हमारे प्रसिद्ध प्रसिद्ध ओम नियम है, किस देश से थे? कहां था? एसएससी जेई 2020। छोटी बच्ची हो क्या? बच्ची, हाँ बच्ची, आंसर दो। आए बड़े सर, मैं गांव से हूं, अवधेश सोनकर। बिल्कुल ठीक बात है बाबू, मैं भी गांव से हूं बाबू। आंसर दो, शहर में बस जाओगे। चलो प्रभात आंसर दे दे बाबू। सर आप कमेंट डिलीट कर लेना कल वाले, कौन सा कमेंट हो गया? मैं डिलीट नहीं करता। क्या लिखा? गाली लिखा हो जाता, क्या लिखा होगा वो सब नहीं फर्क पड़ता मेरे को। अब मेरे को फर्क नहीं पड़ता, कोई गाली दे चाहे कुछ दे, इतना लोड नहीं लेता मैं। पहले पढ़ता था मैं, कोई गाली देते भाई, चलती क्लास में गाली देता था मैं भी, कई वीडियोस मेरे मिल जाएंगे आपको, चलती क्लास में मैं भी गाली देता था। फिर बाद में मुझे मालूम चला क्यों भाई टाइम वेस्ट करना, मेरे पास तो ऑलरेडी पढ़ाने का समय है, मैं अब टाइम पास क्यों करूँ किसी के साथ। बहुत सुंदर यार, सही आंसर दिया आपने। सर बहुत बुरा फील हो रहा है मुझे, जॉब कब लगेगा? अरे लग जाएगा बच्चा, चिंता मत करो, मेहनत करते चलोगे हंड्रेड परसेंट लग जाएगा। ओम कहाँ का है? जर्मनी का। नेक्स्ट क्वेश्चन, रंग भेद के बाद दक्षिण अफ्रीका का पहला राष्ट्रपति कौन बना था? Who was the first president of South Africa after रंगभेद? जल्दी ठीक है, वो आंसर दो। महिला पीसीएस अधिकारी पर वीडियो बना दीजिए। क्या हो गया अब? जल्दी। कौन थे सर? आज डांस क्लास होने वाला था ना, हाँ पीपीटी नहीं बन पाई, इस कारण से समय लग गया, तो इस कारण से ये करा रहा हूं मैं आज, ठीक है। ये सारे क्वेश्चन एग्जाम में आए हुए हैं, पढ़ लेना। नेल्सन मंडेला साउथ अफ्रीका के पहले ब्लैक प्रेसिडेंट थे, और ये कब से कब तक थे? 1994 से 1999, 1999 तक। नोट करना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम में पूछ चुका है। अगला सवाल, सबसे लंबे समय तक बांग्लादेश के प्रधानमंत्री पद पर रहने वाले व्यक्ति का नाम क्या है? सबसे लंबे समय तक बांग्लादेश के रहने वाले प्रधानमंत्री, जल्दी, शानदार क्वेश्चन है, सारा क्वेश्चन एग्जाम में आ चुका है, एसएससी के, रेलवे के, एसआई के, कांस्टेबल के। अरे ब्रजेश राजपूत, संदीप सर बाबा से आशीर्वाद है, जॉब मिल जाएगी। अरे बेटा जॉब पॉब मेरे आशीर्वाद से नहीं मिलती रे, आप लोग मेहनत है। जब किसी बच्चे का सिलेक्शन होता है ना, मैं सच बताऊं, मैं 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 पिछले पांच साल से पढ़ा रहा हूं और मैं बहुत बड़ी बात नहीं बोल रहा, लोग ऐसा बोलते हैं कि भाई कई लाखों बच्चे पढ़ के अच्छे सेलेक्ट हुए हैं, बट मैं कभी ये नहीं बोलता कि मेरे से पढ़ के सेलेक्ट हुए, नहीं यार, जो मेहनत करता है उसी का सिलेक्शन होता है। अगर आप मान लो तो चलो एक परसेंट हमारा, बस 99% बच्चे की मेहनत होती है। मेरा काम क्या है, ये एक परसेंट जो डेडिकेशन दिया मैंने अपने आप को, उसका रीजन है कि एक परसेंट चलो किताब दे दिया आपको, अच्छा कंटेंट दे दिया, क्लास ले ली, चिल्ला लिया, तो एक परसेंट हमने ले लिया, बस उसमें मिठाई खाना है इस कारण से। अदरवाइज 99.9999% आपका ही रोल होता है, आपकी मेहनत है मेरे भाई, आप अच्छी मेहनत करोगे हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन होगा। तो सबसे लंबे समय तक बांग्लादेश कौन थे? शेख हसीना, है ना, शेख हसीना। अगला, प्रेम भाई आपका कमेंट जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गोंगसा उग्येन वांगचुक किस वर्ष में भूटान के पहले सम्राट बने? SSC CHSL 2021। चौहान साहब सर सीजीएल खराब हो गया मेरा, कोई बात नहीं, सामने सीएचएसएल एमटीएस है, फोड़ देंगे, आग लगा देंगे, कोई दिक्कत नहीं, लोड मत लो। अंशु सर मैं ट्यूशन पढ़ा के स्टडी कर रहा हूं, भैया यही स्ट्रगल है, मेहनत करते चलो, बता रहा हूं एक, एक ना एक दिन, एक ना एक दिन, आज नहीं तो कल हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन होगा बाबू। ये दिन आपको याद आएगा, जब मेहनत करोगे ना, ये दिन आपको याद आएगा। बिल्कुल 1907 में गोंगसा उग्येन वांगचुक जो है ये भूटान के पहले सम्राट बने, ये सवाल पूछा था SSC CHSL 2021 में। अगला नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस राजा को नेपाल देश का संस्थापक माना जाता है? Which of the following king is regarded the founder of the kingdom of Nepal? SSC CHSL 2019। सबका सिलेक्शन हो जाएगा भैया, चिंता मत करो, भगवान का आशीर्वाद है ना भैया, राधा रानी कृपा है, आपकी मेहनत है, हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन हो जाएगा। अच्छी मेहनत करते चलो, बस मेहनत करोगे, क्लास में आना पड़ेगा बाबू, तब काम होगा। डेली एक आज आए कल नहीं आए, कल आए परसों नहीं आए, परसों आ गए नरसों, ये इससे नहीं होगा। डेली क्लास में आओगे बाबू तो ही सिलेक्शन होगा और हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन होगा, बता रहा हूं मैं।
CGL 2019 का क्वेश्चन है, सीजीएल 2019 का, जल्दी आंसर दीजिए। पृथ्वी नारायण शाह राइट आंसर है, Prithvi Narayan Shah is right answer. Clear? चलिए अगला सवाल लीजिए। अगला, श्रीलंका की पहली महिला राष्ट्रपति कौन है? Who is the first women president of Sri Lanka? SSC CHSL 2017, CHSL 2017, answer दो। शानदार क्वेश्चन भाई, क्वेश्चन का लेवल देख रहे हो, एक नंबर के क्वेश्चन हैं, पढ़ लो काम हो जाएगा। अरे कोई डिप्रेस नहीं हुए मेरे भाई, क्यों इतना परेशान होते हो? नहीं हुआ पेपर, कौन सा लास्ट पेपर है, इतना क्यों लोड लेते हो मेरे भैया? कौन सा लास्ट पेपर था भाई? हजार पेपर सामने हैं, अभी सीएचएसएल का एग्जाम है, अभी एमटीएस का एग्जाम है, लगातार पेपर पड़ा मेरे भैया, काहे चिंता करते हो? और ऊपर वाले का आशीर्वाद रहा और सब कुछ ठीक रहा तो रेलवे भी आएगा, चिंता मत करो। अगर एमपी से हो तो एमपी में ढेर सारी वैकेंसी है आपके पास, यूपी से हो तो यूपी में वैकेंसी है, जिस भी राज्य से हो वहां पर वैकेंसीज है। तो डर जाओगे अगर तो फिर गड़बड़ हो जाएगा, अगर डरोगे तो फिर दिक्कत हो जाएगी। डरो मत, मेहनत करते चलो, करते चलो, करते चलो। मैं बता रहा हूं, देखो सपना बड़ा देखा है और सपना बड़ा देखा है तो समय तो लगेगा। कई बार क्या होता है कि कई लोग होते हैं जल्दी सिलेक्शन हो जाता है और कई लोगों को थोड़ा समय लगता है, कोई दिक्कत नहीं। कोशिश करो जब भी किसी एग्जाम में फेल होते हो ये पता करने की कोशिश करो कि कहां पर रह गया मैं, ये कहां पर रह गई, कहां पे मेरे से मिस्टेक हो गई, मेरी मैथ्स वीक है, रीजनिंग वीक है, जीके है, इंग्लिश, क्या कहां मामला गड़बड़ हो रहा है। जैसे मैं हूं भाई, मैं भी पढ़ाता हूं तो मैं अपने आप को हमेशा एनालाइज करता हूं मेरे भैया, हमेशा कि मैं जो पढ़ा रहा हूं कितना अच्छा पढ़ा रहा हूं और कहां पे कोई कमी है। जैसे अभी मैंने एक चीज फाइंड आउट की अपने अंदर कि मैं हिस्ट्री बहुत शानदार पढ़ाता हूं, ज्योग्राफी बहुत अच्छी पढ़ाता हूं, पॉलिटी बहुत अच्छी पढ़ाता हूं, इकोनॉमी बहुत अच्छी पढ़ाता हूं, लिटरली मतलब मैं, मुझे लगता है कि मैं बहुत शानदार पढ़ाता हूं history, geography, polity, economics, theory की बात कर रहा हूं मैं, बहुत शानदार। जिसको जीरो इंटरेस्ट होगा उसको भी इंटरेस्ट दिलाने की जिम्मेवारी मेरी है। लेकिन मैं मिसलेनियस, स्पोर्ट्स, कंप्यूटर और आर्ट एंड कल्चर यहां पर मैं पढ़ा नहीं रहा था बच्चों को, मैं पढ़ा ही नहीं रहा था क्लास में। आप देखोगे पिछले चार पांच साल में बहुत कम पढ़ाया मैंने miscellaneous, sports, art and culture, computer वगैरह और current affairs. अब मैंने क्या प्लान किया कि अब इस बार मैं इस पे ही फोकस करूंगा, इसको ही पढ़ाऊंगा लगातार। आप देख रहे हो दस बजे वाली क्लास में ऐसे टॉपिक्स कराऊंगा आपको मैं डेली, चाहे आपका मिसलेनियस हो, स्पोर्ट्स हो, कंप्यूटर हो, आर्ट एंड कल्चर, लगातार स्पेशल टॉपिक। दस बजे वाली क्लास डेली आओ, हंड्रेड परसेंट काम हो जाएगा। डेली आओगे तो मजा आ जाएगा। चलिए अगला सवाल लीजिए, इसका आंसर क्या है? चंद्रिका कुमार तुंगा। अगला, न केवल श्रीलंका की पहली प्रधानमंत्री बल्कि दुनिया की पहली महिला प्रधानमंत्री कौन थी? ओ भाई इसका आंसर किसने गलत कर दिया मेरे भैया? इसका आंसर गलत कर दिया क्या? राष्ट्रपति की बात हो रही थी, सबने क्या आंसर दे दिया? भंडार नाई के। अरे मरोगे, सब मर गए, सब के सब मर गए। आंसर है चंद्रिका कुमार तुंगा, चंद्रिका कुमार तुंगा है, ये प्रेसिडेंट पूछा था मैंने, हद करते हो। चलो ये क्वेश्चन लीजिए, न केवल श्रीलंका की पहली महिला प्रधानमंत्री बल्कि दुनिया की पहली वुमेन पीएम प्राइम मिनिस्टर कौन है? इसका आंसर हो जाएगा श्रीमाओ भंडार नाइके। वहां पे सबने गलत कर दिया था उस क्वेश्चन को, सबने गलत कर दिया था। अगला सवाल, कौन पाकिस्तान के पहले राष्ट्रपति थे? Who was the first prime minister of Pakistan?
फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर क्या है? President, president. Ruchi very good. Ruchi Sonkar कहां से हो भाई? सोनकर तो हमारे जबलपुर में होते हैं जहां तक मुझे पता है, मैक्सिमम सोनकर हमारे जबलपुर में है। चलो, राष्ट्रपति, पहले राष्ट्रपति कौन भाई आपका? इस्कंदर मिर्जा। मुझे लगता है इसमें भी गलत कर दिया होगा सबने, गलत कर दिया। देखो जुल्फिकार अली भुट्टो दे दिया क्या? गलत आंसर है। सिकंदर मिर्जा जो है, इस्कंदर मिर्जा जो है, ये पहले प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान थे। क्लियर? ये हो गया भाई साहब स्पेशल क्लास, स्पेशल टॉपिक। यहां पर मैंने आपको स्पेशल टॉपिक कराया शानदार, करीब 50 क्वेश्चंस कराए हैं, शानदार शानदार क्वेश्चंस कराए हैं, मजा आ गया होगा आपको, बेहतरीन क्वेश्चंस। क्लियर है? डन। चलो अब चलते हैं आगे। एक और फाइल है आपके लिए, बच्चों वाली फाइल, ये लो बच्चों वाली फाइल, जल्दी जल्दी आंसर दो। बच्चों वाली फाइल करा रहा हूं, जल्दी से आंसर दो, बात नहीं करेंगे। वीडियो लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर देंगे, चैनल में नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देंगे। डेली आना है रात को 10 बजे एवरी डे, किसी भी कंडीशन में डेली, तभी काम बनेगा, अदरवाइज वो देखो वो अलग ही लग गए, वो रुचि का नाम ले लिया तो रुचि के पीछे पड़ गए। क्या होगा तुम्हारा रे? हाँ क्लास खत्म हो गई, क्लास खत्म, रुक जाओ। मैं आज आपको बता रूम जाऊंगा और मैं देखो डेली सोता हूं 2 से 3 बजे के आसपास, डेली एवरी डे। और मेरी मजबूरी है कल मुझे मिनिमम 5:30 बजे उठना ही पड़ेगा। मतलब यकीन मानो आज मैं खूब ज्यादा सोऊंगा तो 2 और 3 घंटा बस, इस ज्यादा नहीं सोने वाला, इस ज्यादा नहीं सोने वाला। क्यों? क्योंकि मल कल मुझे सवेरे 5:30 बजे उठ के और फिर मुझे 6:30 बजे एग्जाम सेंटर पहुंचना है, एग्जाम सेंटर पहुंचना है, ताकि एग्जाम सेंटर में बच्चों से बात कर पाए, वीडियो बना ले। तो ये भाई ये हमारा ये देखो, इसलिए रोने रोता नहीं है। मैं चाहता तो ना ले क्लास, चाहे तो ये क्लास नहीं लेता, बट कोई दिक्कत नहीं यार, अपना नुकसान होगा, बच्चों का नुकसान होगा, अपना तो लोड नहीं लेते। चलिए ठीक है, क्योंकि ये अपनी पूरी कहानी है। अगला सवाल, यूडीपी का फुल फॉर्म बताओ जल्दी जल्दी, यूडीपी का फुल फॉर्म बताइए। बात नहीं, बात किया घुसंडी मारी मैंने। यूडीपी का फुल फॉर्म बताइए। अच्छा सॉरी फुल फॉर्म नहीं है, यूडीपी है क्या, ये है सवाल। यूडीपी क्या है जल्दी, व्हाट इज यूडीपी क्या है? ये एक कनेक्शन लेस प्रोटोकॉल है। शानदार क्वेश्चन है, कनेक्शन लेस प्रोटोकॉल है। एसएससी 2016 का क्वेश्चन है, सारे क्वेश्चन प्रीवियस ईयर पेपर है, नहीं पता तो मैं, मेरी गलती नहीं है। अगला सवाल, आईएमएफ का फुल फॉर्म बताइए। आईएमएफ का बात नहीं करो रे, आंसर दे दो। अरे बिल्कुल ऐसे गप लाने के इतने माहिर हो, क्या बताऊं, बात मत करो, आंसर दो। डेली आना 10 बजे, आओगे तो ठीक, नहीं आओगे तो कोई दिक्कत नहीं, आप अपनी जानो, मेरा काम पढ़ाना, मैं अच्छे से पढ़ाऊंगा टॉपिक वाइज सिस्टमेटिक तरीके से। आप आओगे ठीक बात, नहीं आओगे कोई दिक्कत नहीं, मत आना। चलो Very good. आईएमएफ का फुल फॉर्म बताइए क्या है? International monitoring fund. क्लियर। अगला सवाल लीजिए, एटीएम का फुल फॉर्म बताइए। एटीएम, जल्दी फटाफट आंसर दो। सारे क्वेश्चन आ चुके हैं एग्जाम में, जितने क्वेश्चन करा रहा हूं सारे क्वेश्चन एसएससी, रेलवे और पता नहीं कहां कहां आ चुके हैं। वेरी गुड। एटीएम का फुल फॉर्म क्या है? Automated teller machine. Next question, ये लीजिए अगला सवाल। ये एटीएम में टी का मतलब बताओ, ये सवाल ही पूछ चुका है। टी फॉर क्या है? टी फॉर क्या है मेरे भाई? आपका T for teller, automated teller machine. अगला सवाल, आईटीसीजेड में सी का मतलब क्या होता है? आईटीसीजेड में सी का मतलब क्या होता है? जल्दी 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 आंसर दो भाई। वैदिक आंसर दोगे नहीं, यहां की बात करोगे, आंसर दो भाई, सबका हो जाएगा, चिंता मत करो। अभी एम, सामने एमटीएस है, सीएचएसएल है, सारे एग्जाम सामने मेरे भाई, बड़े बड़े एग्जाम पड़े हैं, चिंता मत करो, मेहनत करते चलो, कोई ना कोई पेपर निकल जाएगा, परेशान मत हो। इस बार सीजीएल में नहीं होगा कोई दिक्कत नहीं, कौन सा लास्ट बार सीजीएल हो रहा है, इसके बाद भी तो सीजीएल होगा, इतना क्यों परेशान हो। चलो, आईटीसीजेड में सी, सी का मतलब क्या है? आईटीसीजेड होता है इंटर ट्रॉपिकल कन्वर्जेंट जोन, तो यहां पे सी का मतलब हो जाएगा कन्वर्जेंट। क्लियर। अगला सवाल, नेक्स्ट, पीडीएफ का फुल फॉर्म क्या होता है? पीडीएफ का full form Indo Tibetan convergent convection zone. गधा। पीडीएफ का फुल फॉर्म क्या है? Portable document format. जल्दी जल्दी आंसर दो। इस ये ऑलरेडी एक बार पढ़ा चुका हूं, ये फाइल आपको याद होगा तो ये फाइल ऑलरेडी एक बार पढ़ा चुका हूं। अगला क्वेश्चन, एबीएम का फुल फॉर्म बताइए। एबीएम सारे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, और जितने भी लोग हो, रिक्वेस्ट है मेरी, पैर में कुल्हाड़ी मारना है तो मार लो, अदरवाइज दस हजार वाले क्वेश्चन वाले कोर्स में एडमिशन ले लेना। सारा प्रीवियस पेपर कराऊंगा टॉपिक वाइज, सब्जेक्ट वाइज। अब फीस जानबूझ के कम है ताकि कोई बच्चा रह ना जाए। इसी क्लास आज से स्टार्ट हो गई है, कल से पढ़ाना शुरू कर देंगे। आज इंट्रो क्लास था। सभी लोग इस वाले कोर्स में एडमिशन लेना है, abhinay maths एप्लीकेशन डाउनलोड करके ये दस हजार कोर्स वाले एडमिशन एडमिशन लेना, अदरवाइज फिर आप जानो, आपका काम जाने, मेरा काम बताना है। सर ये सारे क्वेश्चन एसएससी के तो नहीं लग रहे। हाँ प्रभात, ये एसएससी के नहीं है, ये क्वेश्चन आए थे अमेरिका की मिसाइल से मेरे पास, ये पढ़ा दो तो प्रभात फेल हो जाएगा। चलो, तो एबी, एबीएम का क्या है? Anti ballistic missile. अगला है डॉक्टर ऑफ फिलोसॉफी का शॉर्ट फॉर्म क्या है? डॉक्टर ऑफ फिलोसॉफी का शॉर्ट फॉर्म जल्दी बताइए। डॉक्टर ऑफ फिलोसॉफी का शॉर्ट फॉर्म बताइए जल्दी से। दीपक कुमार आंसर दो। भास्कर, गुड्डू, चौहान, बहुत सुंदर। डॉक्टर ऑफ फिलोसॉफी क्या होता है? पीएचडी। आपने सुना ना, पीएचडी किया फलाने ने। अगला सवाल, अंशु, वेरी गुड, आंसर दीजिए।
आईबीएम का फुल फॉर्म बताओ जल्दी, सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, सारे क्वेश्चन एग्जाम में आ चुके हैं, उम्मीद करता हूं कोई गलत नहीं करेगा क्योंकि ये फाइल ऑलरेडी एक बार पढ़ा चुका हूं मैं। तो आईबीएम का फुल फॉर्म क्या है आपका? International business machine. Next question, SMPS का फुल फॉर्म क्या होता है? एसएमपीएस, एसएमपीएस का फुल फॉर्म क्या होता है? शिवांश, रोहित, आजाद, अनुज, विक्रम, सोनू, सोनू नहीं सॉरी सौरभ बनर्जी, मनोज सेन, रोजमेरी, दिलीप, अपर्णा पांडे, सोनम विश्वकर्मा, दीपक, भास्कर। दीपक घुसड्डी खाएगा? आंसर दो जल्दी। Very good. एसएमपीएस क्या होता है? Switch mode power supply, switch mode power supply हमारा सीपीयू का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, कभी कंप्यूटर पढ़ाऊंगा तो बताऊंगा। SMPS switch mode power supply. अगला, बैंकिंग शब्द में एसएलआर क्या होता है? SLR, what is SLR? SLR का फुल फॉर्म बताओ जल्दी। Jayashree Mohanty, very good. Awadhesh Sonkar, Vandana Singh, Rahul Goyal साहब, वेद प्रकाश पांडे, इमाम असगर, बताओ भाई खान साहब आंसर दो। आरू, एंटोनी दास साहब अच्छा आंसर आते हैं। एसएससी का भूत, गोलू भटकता है बहुत जल्दी ये लड़का ना आजकल, ये लड़का ही बर्बाद हो रहा लगता है, ये भी लड़का हाथ से निकल जाएगा। अभी थोड़ी देर पहले पता नहीं कहां कहां बात कर रहा था, पांच मिनट पहले सबसे बात कर ली इसने, पांच मिनट पहले आंसर बंद के आंसर देना बंद कर दिया, पता नहीं किससे किससे बात कर ली इसने। आपको क्या लगता है मैं कमेंट्स नहीं पढ़ता? गधेलो सब पढ़ता हूं मैं। चलिए आंसर दो, एसएलआर क्या है? Statutory liquidity ratio. Next question, DASD में ए का फुल फॉर्म बताओ। डीएएसडी, डीएएसडी में ए का फुल फॉर्म बताइए जल्दी से। शानदार क्वेश्चन से पढ़ के चले जाना, ढेर सारा काम हो जाएगा। Direct access storage device, DASD, direct access storage device DASD क्या हो जाएगा? एक्सेस। अगला सवाल है आईएमएफ का फुल फॉर्म बताइए। आईएमएफ जल्दी। कल सभी लोग रेडी रहना भाई, कल बेहतरीन शानदार एनालिसिस करेंगे सीएचएसएल का। और कल से मैं चालू कर रहा हूं, रात को 10 बजे वाली क्लास में चालू करूंगा बेहतरीन स्पेशल क्वेश्चंस आप लोगों के लिए। बता दूं, 8000 की किताब खरीदी मैंने, 7-8 हजार की, कोई कोई किताब नहीं छोड़ी मैंने, सब खरीद डाली, कुछ छूटे ना मेरे से पढ़ाने में। बेहतरीन miscellaneous, sports, computer, art and culture के ऐसे ऐसे क्वेश्चंस करा देंगे कि आप भी बोलोगे भाई साहब मजा आ गया। चलो, तो आईएमएफ क्या मेरे भाई? International monetary fund. अगला यूएनएफसीसीसी का फुल फॉर्म बताओ। यूएनएफसीसीसी आज क्लास ली थी भैया। अरे यार ये बच्चे नहीं इतने गधेल होते आप लोग क्लास नहीं ढूंढ पाते यार, बताओ। मैंने आज 3 बजे क्लास ली थी, दस हजार क्वेश्चन वाला जो कोर्स है, पेड कोर्स अपना, इसकी क्लास मैंने रात को, आज दोपहर को तीन बजे ली थी और ये क्लास तीन बजे होगी क्योंकि अभी सीएचएसएल का पेपर है, फिर मैं आता भाग के वहां से दिक्कत होती, तो तीन बजे का टाइम फिक्स किया अपन ने, अपन तीन बजे रखेंगे इस क्लास को। बेहतरीन शानदार। मैंने क्लास इंट्रोडक्शन क्लास ली थी, जाकर चेक कर लेना, ना मिले तो हमारी टेक्निकल टीम को कॉल कर लेना या मैसेज कर देना, वो रिप्लाई कर देंगे आपको, ठीक है। फिर भी ना मिले तो फिर मुंडी पटक के खोपड़ी खोल लेना अपनी, जब क्लास नहीं ढूंढ पाते पता नहीं दूल्हा कैसे ढूंढोगे। तो यूएनएफसीसी का फुल फॉर्म क्या है? United Nations Framework Convention on Climate Change, UNFCCC का फुल फॉर्म। अगला, हाँ गोलू आंसर दो। चलो अगला है कि एक्सएचटीएमएल का फुल फॉर्म क्या है? एक्सएचटीएमएल का फुल फॉर्म बताओ जल्दी जल्दी, शानदार क्वेश्चन है, जल्दी बताओ। रिकॉर्ड रहे, हाँ रिकॉर्ड रहेगा बेबी। अवधेश को, अवधेश सोनकर अलग परेशान है, अवधेश सोनकर इस पर चक्कर में है कि इसको मालूम चला कि जो रुचि सोनकर है वो यूपी से है। अब ये अपना मामला सेट करने में लगा हुआ है। ये अवधेश सोनकर का लगातार कमेंट आ रहा है, तुम यूपी में कहां से हो, कौन सी गली, अरे चक्कर छोड़ दे मेरे बाबू, सिलेक्शन हो जाएगा तो रुचि खुद आएगी तेरे पास, चिंता मत कर। और सिलेक्शन नहीं हुआ तो फिर कुछ नहीं होगा, जो पास में है वो भी भाग जाएगा, छोड़ो चक्कर उसका है, कोई कहां से है कहां से नहीं, क्या करना है, पढ़ाई में फोकस करो। एक्सएचटीएमएल का फुल फॉर्म क्या होता है आपका? होता है क्या आपका? External hyper text markup language, external hyper sorry extensible sorry extensible sorry extensible hyper text markup language. Rosemary very good. अगला कृष्णावी देवी, कृष्णवी यादव, क्या नाम है भाई, कृष्णवी, सही है, शानदार नाम है, पहली बार नाम सुना मैंने, कृष्णवी, अच्छा नाम है। हाँ सिलेक्शन बहुत टफ है आज के दौर में, बहुत सुंदर है, हाँ तभी इतने आंसर देते हो। चलो नाबार्ड का फुल फॉर्म बताओ क्या है? National Bank for Agriculture and Rural Development, National Bank for Agriculture and Rural Development. अगला पीआईएल का फुल फॉर्म बताइए, पीआईएल, जल्दी जल्दी, पीआईएल का फुल फॉर्म क्या है आपका? पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन। जल्दी नेक्स्ट क्वेश्चन, सोनार में एन का मतलब क्या होता है? सोनार, S O N A R, sonar में एन का मतलब क्या होता है? सोनार का मतलब क्या होता है? साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग ना, sound navigation and ranging, sound navigation and ranging. N मतलब क्या हो जाएगा? नेविगेशन। अगर यहां पे एन आर होता तो रेंजिंग और एस मतलब होता तो साउंड। अगला क्वेश्चन, अगला ईसीजी का फुल फॉर्म क्या है? What is the full form of ECG? ECG जल्दी। राधा राधा राधा, ईसीजी क्या है? इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम। डन। नेक्स्ट, अगला एचटीटीपीएस का फुल फॉर्म क्या है? एचटीटीपीएस। हाँ शानदार यार, बहुत अच्छा अच्छा लग रहा है कि आप आंसर दे रहे हो। सभी लोग लगभग सही आंसर दे रहे हैं, लगभग सभी लोग सही आंसर दे रहे हैं, अच्छी चीज है। अंकिता, अखंड प्रताप, सत्येंद्र कुमार यादव, भास्कर रॉय, प्रवीण, वैदिक, गधेलू, आंसर दो। चलिए, तो एचटीटीपीएस का फुल फॉर्म क्या होता है? Hyper text transfer protocol. Next, banking में एडीएफ का मतलब क्या होता है? ADF, what is ADF? Economics करवाएंगे, जीएफएफ गेमर करवा देंगे बच्चा। डेली क्लास में रहो, सब करा देंगे बाबू, मिसलेनियस कराएंगे, स्पोर्ट्स कराएंगे, कंप्यूटर कराएंगे, current affairs कराएंगे, स्टैटिक जीके सब कराएंगे, बस थोड़ा समय लगेगा। अरे गोलू मैंने पढ़ लिया मैसेज, हटाओ उसका, पढ़ाई पर फोकस करो, सिलेक्शन लो, यहाँ वहां काम करोगे दिक्कत हो जाएगी, बहुत कंपटीशन हर जगह। चलो, एडीएफ क्या होता है? एडीएफ होता है automated data flow, automated data flow. Next, जनवरी 2020 में सरकार द्वारा आरंभ की गई विश्वास, जो एक प्रमुख ई शासन पहल है, विश्वास का मतलब क्या है? SSC CGL 2020, what is the meaning of Vishwas, full form बताइए। शीतल ठाकुर, आंसर दो बच्चे। अरे यार मैं सर मैं गांव से हूं, आपका ऑफलाइन क्लास ले रहा हूं, अब मैं वहां से हूं, मैं मेरा मैं जन्म हुआ था यूएसए में, वो तो धूप में खेल खेल के काला हो गया हूं मैं। अरे गांव से हो तो क्या दिक्कत, गांव से गांव से होना कोई दिक्कत है क्या, कोई पाप है क्या गांव से होना? मैं भी गांव से हूं मेरे भाई, बहुत तेज से गांव से हूं। अब मैं कितने गांव से हूं क्या बताऊं आपको, मैं इतने ज्यादा गांव से हूं, छोड़ो चक्कर। तो विश्वास का फुल फॉर्म क्या है? Video integration and state wide advanced security, note कर लो, इंपॉर्टेंट है। अगला नेक्स्ट, एचटीटीपी का फुल फॉर्म क्या है? एचटीटीपी। अरे हाँ, एंक बैंक छोड़ दो ना, राइट आंसर बता दिया ना, वो इंपॉर्टेंट है। एंक बैंक का चक्कर छोड़ो। सर आपका कोर्स फीस 200 है, मैं रिच फैमिली से हूं, प्लीज मेरा फीस 20,000 रुपए कर दीजिए। हाँ, प्रभात 20,000 रुपए तुम्हारे लिए 20 का, तुम मतलब 50 दो, 2 लाख रुपए दो। प्रभात 2 लाख रुपए जमा, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख, 2 लाख रुपए देगा। गधा आंसर दे दे, यहां वहां का लिखवा दो मैसेज, आंसर देने में दर्द होता है इसको, यहां वहां की बातें करवा लो गधे से, आंसर दो। एचटीटीपी का फुल फॉर्म क्या है? Hyper text transfer protocol, hyper text transfer protocol. Next, GNP का फुल फॉर्म क्या है? जीएनपी, जीएनपी। हाँ, यूएसए में लड़की सुंदर होती है, मैं सुंदर नहीं हूं, इतना सुंदर हूं यार मैं। कल पेपर है, मन नहीं देने का, गधा, आंसर देना। चलो, तो जीएनपी का फुल फॉर्म क्या है? Gross national product. GNP है, जीडीपी होता क्या होगा? जीडीपी क्या होगा? और एनएनपी क्या होगा? और एनडीपी क्या होगा? ये चारों लिख लो। जीडीपी होता है ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, एनडीपी होता है नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट, जीएनपी होता है ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट, एनएनपी होता है नेट नेशनल प्रोडक्ट। चारों नोट कर लो। अगला नेक्स्ट, एएससीआईआई का फुल फॉर्म क्या होता है? एएससीआईआई, जल्दी जल्दी आंसर दो। अरे इकोनॉमिक्स करवा दीजिए, इकोनॉमिक्स करा दीजिए, सब करा देंगे बेटा। एक डेली क्लास में देखिए, लगातार क्लास पढ़ा ही रहा हूं मैं। पहले हम बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट काम कर रहे हैं, फिर हम आगे करेंगे। सभी लोग कल से आप ध्यान से रात को 10 बजे वाली क्लास में आ ही जाना। कल हम बहुत ही टॉपिक वाइज सिस्टमेटिक चालू करेंगे, और जो क्लास छोड़ेगा वो छोड़ देगा, छोड़ देगा, मैं क्या करूं, मेरा काम पढ़ाना है। नहीं आओगे क्लास में तो घर थोड़ी आऊंगा पढ़ाने में। चलो, तो ए एस सी आई का फुल फॉर्म होता है American standard code for information interchange. अगला जीडीपी का होता है, बता दिया, हटाओ। नेक्स्ट, कंप्यूटर में एनआईसी का मतलब क्या होता है? एनआईसी, जल्दी। अरे दीपक कुमार आंसर दे। अरे बैंकिंग में, अरे छोड़ना, तिथि तिथि आंसर दिया उतना काफी ना। क्या हो गया इस लड़के? कौन है, कौन है सर? मेरा मेरा कॉल में भी नहीं है तो ना तो क्या है, मेरा कॉल में भी नहीं है ना तो A B A B A B क्या था, नहीं समझ में आया क्या है। ऐप में कितने घंटा? एक घंटा, एक घंटा। चलो, एनआईसी क्या है मेरे भाई? Network interface card. अगला एनएनपी क्या है? एनएनपी अभी बताया मैंने, एनएनपी क्या होता है? नेट नेशनल प्रोडक्ट, हटा दो उसको। अगला आईडीए का फुल फॉर्म क्या है? What is the full form of IDA? सब करा देंगे बेटा, देख ही लगातार क्लास ले रहा हूं यार मैं। अभी आप लोगों के लिए मिसलेनियस स्पोर्ट्स के स्पेशल स्टैटिक जीके के टॉपिक कराऊंगा। आईडीए क्या है? आईडीए आपका इंडियन डेवलपमेंट एसोसिएशन, आईडीए। अगला Amrut scheme, Amrut A M R U T, Amrut का फुल फॉर्म बताओ। What is the full form of AMRUT? जल्दी अमृत का फुल फॉर्म बताइए। सर बैंकिंग अवेयरनेस नहीं होगा। अच्छा ये क्वेश्चन था आपका, तिथि होगा बाबू, बस थोड़ी सी समय लगेगा।
नौटंकी, जल्दी जल्दी आंसर करो। चलो, अमृत का फुल फॉर्म क्या है? अमृत का है Atal mission for rejuvenation and urban transformation, AMRUT. Next question लीजिए अगला, एमएसपी क्या होता है? What is the MSP? MSP क्या होता है? ये सारे क्वेश्चन आए हुए हैं, सारे क्वेश्चन एसएससी में आए हुए मेरे भाई, सारे। इनको पढ़ के चले जाना, बहुत हेल्प मिलने वाली है यहां से आपको। और कल से मैं कराऊंगा क्या? कल मैं कराऊंगा आर्ट एंड कल्चर चालू कर रहा हूं मैं दस बजे डेली, एक क्लास एक टॉपिक फिनिश, वो चाहे एक घंटा लगे, चाहे दो घंटा लगे, चाहे तीन घंटा लगे, एक घंटा लगे चाहे दो घंटा, कोई दिक्कत नहीं। तो एमएसपी क्या होता है? Minimum support price. अगला यूएनएफसीसीसी क्या है? यूएनएफसीसीसी वही बताया था मैंने आपको, United Nations Framework Convention on Climate Change. अगला ईबीसीडीआईसी का फुल फॉर्म बताओ। सारा क्वेश्चन एसएससी में आ चुका है, जितने क्वेश्चंस हैं सारे एसएससी में आ चुके हैं। ईबीसीडीआईसीटी का फुल फॉर्म बताइए। ईबीसीडीआईसीटी क्या होता है? Extended binary coded decimal interchange code. ये क्वेश्चन भी दिख चुका है एग्जाम में। कब पूछा था मेरे भैया? ये पूछा था SSC CHSL 2021 में। नेक्स्ट, अगला जेपीईजी का फुल फॉर्म क्या है? जेपीईजी, जल्दी जेपीईजी का फुल फॉर्म। वीडियो लाइक और शेयर करने में जो आप कंजूसी कर रहे हो ना बेटा, कर लो, जिस दिन मेरा दिन आएगा फिर बताऊंगा मैं आपको। वीडियो लाइक और शेयर करने में पैसा लगता है क्या रे? हैं? चलो, तो जेपीजी का फुल फॉर्म क्या है मेरे भाई? Joint photographic experts group. Next question है एलईडी का फुल फॉर्म बताइए। एलईडी सर आज 5G की स्पीड है। हाँ बेटा, फुल फॉर्म में क्या ही एक्सप्लेन करना, फुल फॉर्म में सीधे क्वेश्चन आंसर क्वेश्चन आंसर करो, और क्या इसमें क्या एक्सप्लेन करना है ना, जहां पे एक्सप्लेन करने की बात आएगी बताऊंगा। चलो, एलईडी क्या होता है? एलईडी क्या होता है? Light emitting diode. सारा क्वेश्चन एसएससी में आ चुका है। ये कब आया था? एमटीएस 2021 को। कोई भी क्वेश्चन ऐसा नहीं है जो एसएससी में नहीं आया, पढ़ के जाना पड़ेगा इसको। अगला पीवीसी क्या होता है? पीवीसी, पीवीसी का फुल फॉर्म बताओ। पीवीसी क्या होता है? Polyvinyl chloride, PVC. अगला नेक्स्ट पीवीसी हो गया। चलो अगला एएमआर। एएमआर क्या मेरे भाई? एएमआर क्या है? जल्दी एएमआर, AMR, जल्दी आंसर दो, फटाफट आंसर दे चलो, शानदार क्वेश्चंस हैं, ये पढ़ के चले जाना, काम हो जाएगा। और बाकी मैं अब इसमें समझाने लायक कुछ है नहीं तो क्या ही समझाऊंगा इसको मैं, एक्सप्लेन क्या, क्वेश्चन आंसर कर लो, जहां पे एक्सप्लेन करने की बात आएगी, समझाने की बात आएगी, समझा दूंगा। आंसर दो, एएमआर क्या है? Anti microbial resistance, anti microbial resistance कब आया था क्वेश्चन? ये पूछा था सीएचएसएल 2021 में। अगला सीएसआईआर, भाई साहब सीएसआईआर का फुल फॉर्म बताओ। सीएसआईआर ये भी पूछा है सीएचएसएल 2021 में, सीएचएसएल 2021, सीएसआईआर जल्दी सर, इंग्लिश में ऑप्शन नहीं दिख रहा है। आमी तुमको भोलो बासी, वाह, और इसका रिप्लाई क्या होगा? इसका रिप्लाई क्या होगा? आमी तुमा, आमी तोमाको भोलो बासी, भालो बासी भोलो भालो, मतलब सर फोन में डाटा खत्म हो गया, बस एक मिनट रुक जाओ, खत्म करते हैं क्लास। सीएसआईआर क्या होता है? Council of scientific and industrial research. अगला एलसीडी का फुल फॉर्म बताओ, एलसीडी, एलसीडी का फुल फॉर्म बताइए। एलसीडी क्या है मेरे भाई? Liquid crystal display. Next CACP का फुल फॉर्म बताओ, सीएसीपी, सीएचएसएल 2021, शानदार क्वेश्चन है। सीएसीपी, जल्दी शेयर कर दिया करो वीडियो, गधो है, वीडियो शेयर करने में दर्द होता है। सीएसीपी क्या हो जाएगा मेरे भाई? Commission for agriculture cost and price, commission for agriculture cost and price. अगला क्वेश्चन एनडीएमए का फुल फॉर्म बताइए, एनडीएमए, एनडीएमए का फुल फॉर्म बताइए, ये भी सीएचएसएल 2021 का क्वेश्चन है। सीएचएसएल में ढेर सारे क्वेश्चन पूछा फुल फॉर्म से। एनडीएमए जल्दी बताओ। रेलवे वैकेंसी देगा, देगा बाबू, रेलवे वैकेंसी देगा, थोड़ी सा समय लगेगा बट देगा, चिंता मत करो। तो एनडीएमए का फुल फॉर्म क्या है? National disaster management authority, NDMA, national disaster management authority. अगला सवाल है जेपीईजी, अभी बता दिया मैंने जेपीईजी क्या होता है, ज्वाइंट फोटोग्राफिक एक्सपर्ट ग्रुप, हटा दो उसको। अगला है कि आईसीएआर का full form, ICAR, ICAR, Radha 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 Radha. चलो आईसीआर का फुल फॉर्म क्या होता है? आईसीआर का Indian council of agriculture research. Next RTGS क्या होता है? आरटीजीएस, ये एस हो गया, आरटीजीएस। आरटीजीएस क्या होता है मेरे भाई? Real time gross settlement, real time gross settlement.
इंग्लिश देख लो मेरी, शानदार इंग्लिश राइटिंग, ठीक है। अगला सवाल, भीम यूपीआई में ये क्या था? आई का मतलब बताओ। आई जो भीम होता, भीम, भीम यूपीआई में जो आई है इसका मतलब है। सर थोड़ा आराम से पढ़ाइए। अरे अवधेश भाई, ये क्वेश्चन आंसर फुल फॉर्म के हैं, उसमें क्या ही आराम से पढ़ाऊं मैं, इसमें आराम बचा कहां है? भीम यूपीआई में आई का मतलब क्या है? Bharat interface for money, Bharat interface for money. तो आई से हो जाएगा इंटरफेस, बी से भारत, मनी से मनी। अगला सवाल, सिडबी का फुल फॉर्म बताइए। SIDBI, S I D B I. Sir बोलिए आईबीपीएस कब होगा प्लीज? अरे बाबू क्लास देखेंगे, जल्दी करेंगे बच्चा, अभी तो Static GK के लिए क्लास देखते चलो, काम हो जाएगा। सिडबी का फुल फॉर्म क्या है? Small scale industries development bank of India. अगला सवाल है डब्ल्यूपीआई का फुल फॉर्म क्या होता है? डब्ल्यूपीआई, डब्ल्यूपीआई का फुल फॉर्म क्या होता है? क्या होता है? Wholesale price index. Wholesale क्या लिखा है? होलसेल लिखा है ये, होलसेल प्राइस इंडेक्स। चलो तो ये है भाई साहब कहानी पूरा खत्म। आज मैंने आपको टोटल हंड्रेड क्वेश्चंस कराया है, हंड्रेड, हंड्रेड क्वेश्चन कराया है। अब अभी मैं थोड़ा क्लास खत्म करता हूं, उसका रीजन ये है कि मेरे को जाना पड़ेगा जल्दी, क्योंकि मुझे कल सवेरे साढ़े पांच बजे उठना ही उठना है। क्यों? क्योंकि मुझे एग्जाम सेंटर जाना पड़ेगा, और एग्जाम सेंटर जाना है तो एग्जाम सेंटर जितना दूर है उस हिसाब से मेरे को रूम से छह बजे निकलना पड़ेगा, तो तब जाके पौने सात बजे पहुंचूंगा मैं, ठीक है। तो इस कारण से हम यहीं खत्म करते हैं क्लास को। दस बजे वाली क्लास को फिर से बता दूं मैं, अब यहाँ के लिए जो स्पेशल टॉपिक मैंने निकाले हैं एक बार सुन लो, कौन से कौन से टॉपिक पर हम वीडियो करने वाले हैं। यहाँ पे शानदार तरीके से डांस पे करेंगे, <coughs> भारत विश्व में प्रथम, खेल, किताब, इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी, इंस्टीट्यूशंस, मेले, समारोह, फुल फॉर्म, रिलीजियस प्लेसेस, इंपॉर्टेंट घटनाएं, उपकरण, संस्थापक, मनोरंजन और आपका इंपॉर्टेंट डेज, इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी। उसके बाद ये सारे टॉपिक्स निकाले हैं मैंने। आर्ट एंड कल्चर, कला से सवाल करेंगे, संगीत से, त्योहार, ऐसा करके करीब साठ टॉपिक्स हैं हमारे पास, सिक्सटी। और ये सिक्सटी टॉपिक कोई कर लेगा ना, यहीं से आग लगा दोगे आप। एसएससी हो, चाहे रेलवे हो, चाहे यूपी, एमपी, हरियाणा, राजस्थान कोई एग्जाम हो, सारा काम यहीं से। तो साठ दिन में हम साठ टॉपिक करने वाले हैं, डेली एक टॉपिक करेंगे, एवरीडे सभी को आना है। शानदार। कल हम डांस से शुरू करेंगे और डांस वाला टॉपिक करते हैं शानदार तरीके से, कोई भी टॉपिक छूटेंगे नहीं। डांस करेंगे, फिर मेला करेंगे, ऐसा लगातार कर लेंगे, ठीक है। डेली क्लास में आइए। और एक और चीज कि जो भी बच्चे अभी तक जो दस हजार क्वेश्चन वाला हमारा कोर्स है उसमें एडमिशन नहीं लिए, ले लो, दो सौ रुपए फीस है। और मेरा टारगेट है जल्दी एडमिशन बंद कर देंगे उसमें, तो बैठे रहना, फिर उसमें एडमिशन क्लोज कर देंगे अपन। तो जितने भी लोग हैं दस हजार क्वेश्चन कराऊंगा, प्रीवियस ईयर पेपर से रिलेटेड है, एसएससी हो, चाहे रेलवे हो, चाहे एमपी, यूपी, बिहार, हरियाणा, राजस्थान, छत्तीसगढ़, कोई भी एग्जाम वाले बच्चे हैं, सभी बच्चे एडमिशन लेना। दो सौ रुपए फीस सिर्फ इस कारण से है ताकि आप कोई बच ना जाए बच्चा, क्योंकि दो सौ रुपए में आराम से एडमिशन ले सकता है कोई, इतना महंगा नहीं है, ठीक है। ये मैं इसमें ध्यान से एडमिशन ले लीजिएगा सभी लोग। abhinay maths एप्लीकेशन डाउनलोड करना और abhinay maths एप्लीकेशन में इस कोर्स में एनरोल कर लेना, दो सौ रुपये फीस है। और जितने बच्चे हैं SSC की तैयारी कर रहे हो, चाहे रेलवे हो, चाहे बैंकिंग हो, एमपी हो, यूपी, हरियाणा, राजस्थान, छत्तीसगढ़, कोई भी एग्जाम हो, सारे एडमिशन लेंगे, क्योंकि सारे के प्रीवियस पेपर टॉपिक वाइज कराऊंगा, सब्जेक्ट वाइज कराऊंगा, history, geography, polity, economics, miscellaneous, sports, computer, और बोलोगे तो current affairs भी यहीं पे करा दूंगा, सारा का सारा करा दूंगा, ठीक है। चलो, और इसमें एडमिशन ध्यान से लेना, इसकी क्लास तीन बजे होगी, इसकी जो पेड क्लास मेरी तीन बजे हो रही है एप्लीकेशन में, आज से स्टार्ट हो चुकी है, कल हम पढ़ाना शुरू कर देंगे। आज इंट्रोडक्शन क्लास था तो कल पहली एडमिशन लेना। और बाकी दस बजे यूट्यूब में लगातार दो क्लास, एक क्लास है, तो अभी मेरी एक ही क्लास है रात को दस बजे यूट्यूब में, ये वाली क्लास डेली देखना है, शानदार बेहतरीन तरीके से। डेली क्लास में आइए, रेगुलर क्लास में आइए, कोई दिक्कत कोई समस्या होती है बेझिझक आप मुझे बता सकते हैं। कल के पेपर के लिए ऑल द बेस्ट है। और फिर से एक चीज बोलूंगा, जितना आपने पढ़ा है उतना आप मान के चलिए कि वही एग्जाम में आएगा, खत्म। जितना आपने पढ़ा है खुद पे भरोसा रखिए, ऊपर वाले का आशीर्वाद आपके साथ है, माँ बाप का आशीर्वाद आपके साथ है, हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन होगा। जिसने मेहनत की है उसको कहीं ना कहीं जरूर हुआ है, बस इस दिमाग में रखना। पेपर ये मत सोच के जाना कि इजी आएगा टफ आएगा, इजी आएगा सबके लिए इजी आएगा, टफ आएगा सबके लिए टफ आएगा, तो लोड मत लेना। बाकी आप में से कोई भी बच्चा अगर नोएडा 62 सेक्टर के पास है, नोएडा सेक्टर 62 के पास है, तो वो मुझसे आके मिल सकता है कल। कल मैं यहीं पर रहूंगा सेंटर में, जो नोएडा 62 का जो आयोन डिजिटल है, जो एग्जाम सेंटर है, जहां पर हम एग्जाम एनालिसिस के लिए जाते हैं, तो अगर कोई बच्चा है यहाँ पे नोएडा 62 सेक्टर के आसपास, तो वो आके बेझिझक हमसे मिल सकता है। कल मैं रहूंगा सात बजे से, सात बजे से लेकर कम से कम दस ग्यारह बजे तक वहीं रहूंगा मैं। आराम से मिलेंगे, चाय पियेंगे, जूस पियेंगे। चाय पीऊंगा, जूस नहीं पीता मैं, गला खराब हो जाता मेरा। क्लियर? ध्यान रखना और खूब पढ़ाई कीजिए, कोई दिक्कत कोई समस्या आती है बेझिझक आप कमेंट करके बताइए। और बाकी पढ़ाई करो जम लगा के, बाद में सब अच्छा हो जाएगा, ठीक है। तो bye bye, God bless you, I love you all, bye.